Hey viewers, I am back with the new video. और इस वीडियो में ना मैं आपको बेसिक्स बताने वाला हूँ englishgrammar के, ठीक है, जिसमें हम Parts Of Speech cover करेंगे और उन Parts Of Speech का बेसिक कवर करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले Parts Of Speech cover करने के बाद उनके थोड़े-थोड़े बेसिक में जाएंगे, उनके टाइप्स में जाएंगे। तो I don't know कि वीडियो कितनी लंबे होने वाली है, बट एक्चुअली ये मेरे खुद से बनाए हुए नोट्स हैं इंग्लिश के, तो होप सो इससे आपको अच्छा खासा सीखने को मिलेगा, ठीक है। तो जिसको थोड़ा बहुत इंग्लिश का आइडिया है ग्रामर का, वो यहाँ से अपनी चीज़ों को रिवाइज़ कर पाएगा। तो I don't know कि वीडियो कितनी लंबी होगी, एक घंटे की होगी या दो घंटे की होगी, बट मैं इतना श्योर हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आप Parts Of Speech को आइडेंटिफाई कर पाओगे, ठीक है, Parts Of Speech को जो CDS में आते हैं, और आपको एक बेसिक आइडिया मिल जाएगा कि किस चीज़ के बाद कौन-कौन सी चीज़ लगती है, लाइक नाउन के बाद क्या, एडजेक्टिव कहाँ लगता है, नाउन से पहले लगता है या एडजेक्टिव होता क्या है, तो वो सारी चीज़ आपको सीखने को मिलेंगी। देखो एक और चीज़ मैं तुम्हें बता देता हूँ, जो बंदे पूरी वीडियो नहीं देखते हैं या जो जैसे एक सीरीज़ जो चल रही है ना मेरी, जिसमें मैं आपको synonyms करा रहा हूँ, तो देखो मैं तुम्हें इस चीज़ के लिए फोर्स नहीं कर रहा कि तुम उस सीरीज़ को फॉलो करो या मत करो, बट हाँ मुझे इतना ज़रूर पता है कि जैसे मैं ये तुम्हें बेसिक्स बता रहा हूँ या फिर जो मैं तुम्हें synonyms वाली सीरीज़ करा रहा हूँ जो PYQ है, तो जो कर लेंगे उनको बेनिफिट मिल जाएगा और जो नहीं करेंगे भाई कोई बात नहीं, मेरा कुछ नहीं हो रहा उससे। मैं तो बस तुम लोगों की हेल्प करना चाहता हूँ। तुम लोगों के पास अब तुम खुद सोचो, ये जो मेरे पास नोट्स हैं इनको मैं रिवाइज, मैं इनको अपना रिवीजन कर सकता हूँ ना, लेकिन तब मैंने सोचा यार रिवाइज करने की बजाय अगर मैं इनको तुम लोगों को एक तरीके से ये मान लो कि अगर मैं तुम लोगों के साथ ये चीज़ें शेयर कर दूँ तो कितना अच्छा रहेगा कि मेरे हाथ के हैंडमेड नोट्स अगर मैं तुम लोगों को समझा दूँ जो मैंने नोट्स बनाए हैं, तो don't you think कि इससे अच्छा क्या ही होगा, खुद सोचो। तो जो फॉलो करते हैं, जो एंड तक पूरी वीडियो देखते हैं, जो पूरा समझते हैं जो जो समझा रहा हूँ, तो भाई ठीक है, उनके लिए बहुत अच्छा है और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा मुझसे। बट जो आते हैं ना बीच बीच में दो मिनट देख लिया, ठीक है पसंद नहीं आ रहा छोड़ दिया, कोई बात नहीं भाई, एज your wish. जिसको फॉलो करना है करो, जिसको नहीं करना मत करो। सच बता रहा हूँ भाई, ऑनेस्ट। मेरा काम है कि मेरा काम है कि अगर मैं अपनी तरफ से कुछ आपको शेयर कर रहा हूँ तो कुछ तो होंगे, दो चार तो होंगे जो शायद मानते होंगे कि हाँ यार अगर ये भाई कुछ करा रहा है हमें तो कुछ वर्थ it ही करा रहा होगा। जो मैं तुम्हें सीरीज़ करा रहा हूँ वो वाली PYQ series, PYQ synonyms करा रहा हूँ A to Z, letter A से लेटर जेड, किसी को देख लेना आधे घंटे में कौन कितना कंटेंट पढ़ा रहा है यूट्यूब पे, ठीक है, देख लेना, और कितने PYQs उसमें इंक्लूड कर रहा है।
ठीक है भाई, नो इशू, चलो बढ़ते हैं आगे। पूरी कोशिश करूँगा पूरा समझ आए। एक बेसिक्स, बेसिक्स समझ लेते हैं जो Parts Of Speech होते हैं या जो कुछ भी है। चलो ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। बाकी अपने एक तरीके से नोट्स भी बना सकते हो तुम इससे, लेकिन नोट्स बनाने से पहले तुम समझो यार जो मैं तुम्हें समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं थोड़ा धीरे ही बोलूँगा क्योंकि I don't know कि वीडियो कितनी लंबी होगी, एक घंटे की हुई या दो घंटे की होगी, तो यहाँ पे थोड़ा मेरे को, अ, ज़रूरत होगी, ठीक है, मेरे को इस उसकी ज़रूरत होगी, थोड़ा एनर्जी चाहिए होगी। और अभी मैं, मैंने दो घंटे पहले ही वीडियो बनाई थी लेटर डी की, तो उस वजह से भी थोड़ा मेरी वॉइस में मॉड्यूलेशन है, ठीक है। चलो तो स्टार्ट करते हैं। देखो जब भी हम बेसिक्स की बात करते हैं ना, englishgrammar के बेसिक्स की, तो हमें सबसे पहले याद आता है कि भाई इसके हमने सुना होगा नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव, एडवर्ब, तो ये सारे क्या है, ये इंग्लिश के पार्ट्स ही तो हैं। इंग्लिश इन्हीं लोगों से तो मिलके बनी है। तो सबसे पहले समझते हैं कितने Parts Of Speech हैं। एट Parts Of Speech हैं और इन एट Parts Of Speech को हम धीरे-धीरे समझते हैं, ठीक है। देखो सबसे पहला है नाउन। तो नाउन क्या करता है कि नाउन एक्ट करता है एज अ सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट। अब तुम बोलोगे कि भैया ये एक्ट एज सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट क्या है। देखो जैसे ये यहाँ सेंटेंस लिखा हुआ है, मोहन बॉट अ बुक, तो यहाँ पे मोहन क्या है, कोई इंसान, तो मतलब ये सब्जेक्ट हो गया। उसने क्या किया, उसने बॉट किया, खरीदा, तो ये वर्ब हो गया। और उसने खरीदा क्या, वॉट ए बुक, एक बुक को खरीदा, तो बुक हो गया ऑब्जेक्ट। तो यहाँ देखो, यहाँ सब्जेक्ट कौन है, मोहन, और यहाँ ऑब्जेक्ट कौन है, बुक। तो ये जो मोहन और बुक है ये दोनों नाउन होंगे। मोहन और बुक क्या होंगे, नाउन होंगे, ठीक है। आगे आते हैं। और वैसे भी नाउन का तो आपको एक बेसिक आइडिया होगा ही, कैसे नाउन होता है। नाउन क्या होता है, किसी का नाम होता है, जगह होती है, ठीक है, वो सारी चीज़ें मैं बताऊंगा आगे। सबसे पहले जस्ट ऐसे ही समझ लो, ठीक है। नाउन क्या होता है, जो एक्ट एज अ सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट, ठीक है। एक बार देख लेते हैं कि सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट होता क्या है एक्चुअली में। सब्जेक्ट होता है जो किसी काम को करता है। मोहन ने खरीदा है बुक को। ऑब्जेक्ट क्या होता है, रिसीवर। क्या चीज़ खरीदी गई है, बुक। तो बुक, बुक रिसीव की गई है मोहन के द्वारा। मोहन डूअर है और बुक रिसीव की गई है, तो ऑब्जेक्ट क्या होता है, रिसीवर होता है। रिसीवर होगा मोहन का। मोहन ने बुक खरीदी है तो बुक रिसीव की गई है मोहन के द्वारा, ठीक है। प्रोनाउन क्या होता है, ये सिर्फ एक काम है कि इनका नाउन की जगह आने का काम है। नाउन की जगह कि ये क्यों आते हैं, ये नाउन की जगह इसलिए आते हैं जिससे कि रिपीटेशन ना हो नाउन का।
यहाँ पे मोहन बॉट अ बुक था, इधर ही बॉट अ बुक है, तो मोहन की जगह अगर ही डाल दिया तो कोई दिक्कत थोड़ी है, नाउन की जगह प्रोनाउन ही तो है ही, तो उसको रख दिया, ठीक है। आगे आते हैं, आगे है वर्ब। वर्ब क्या करती है? वर्ब एक्चुअली एक्शन को रिप्रेजेंट करती है। वर्ब का मतलब ही होता है क्रिया, क्रिया मतलब कर्म, उसने कुछ काम किया। तो राहुल ने स्टोल किया रिंग को, तो सबसे पहली चीज़ तो राहुल तो हो गया इधर सब्जेक्ट, राहुल ने किया, राहुल ने रिंग का क्या किया, उसको चुराया, स्टोल। तो राहुल स्टोल रिंग में स्टोल हो गया वर्ब, कि भाई इस रिंग को चुराया गया है, ये एक्शन है। और रिंग क्या होगी, ऑब्जेक्ट, तो ये क्या हो गया, नाउन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एडजेक्टिव क्या होता है? एडजेक्टिव होता है एक्चुअली इसको एडजेक्टिव नहीं होता, ये एडजेक्टिव होता है, ठीक है। इसका प्रोनाउंसिएशन करते हैं ना, इसको एडजेक्टिव बोलते हैं, ठीक है। तो एडजेक्टिव क्या होता है, ये एक नाउन या प्रोनाउन इसको क्वालिफाई करता है। अब तुम बोलोगे क्वालिफाई कैसे है, वहाँ पे सुना था ना तुमने, Mohan bought a book, he bought a book, या मोहन बॉट अ बुक। तो यहाँ पे बुक तो खरीदी गई है और बुक क्या है, नाउन। अब जैसे इधर है Mohan bought a big house, तो यहाँ पे हाउस क्या है मुझे ये बताओ। मोहन तो हो गया सब्जेक्ट, बॉट क्या हो गई, वर्ब। खरीदा गया, तो खरीदा गया मतलब बॉट किया गया। क्या खरीदा गया, ए बिग हाउस। तो ये जो ए बिग हाउस है ये हो गया तुम्हारा ऑब्जेक्ट, ये है ऑब्जेक्ट। अब मैं तुम्हें बता के आया था कि नाउन क्या काम करता है, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट। तो इसका मतलब हाउस क्या हो गया, हाउस हो गया यहाँ पे नाउन। अब तुम बोलोगे कि भैया ये बिग क्या है, हाउस नाउन हो गया, तो ये बिग क्या है? बिग जो है वही तो एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव का मैंने बताया था कि एक नाउन या प्रोनाउन के बारे में बताते हैं। जैसे कैसा घर, बड़ा घर, big house, small house, dark horse, brave boy, ठीक है। तो जो भी मैं तुम्हें बोल रहा हूँ ना, इससे आगे देखो, जैसे मैंने तुम्हें बोला ब्रेव बॉय, ब्रेव बॉय, यहाँ पे हो गया बिग हाउस। और क्या ले सकते हैं, स्मॉल, स्मॉल क्या ले सकते हैं, स्मॉल कार, ठीक है। तो ये कार क्या है, नाउन, बॉय क्या है, नाउन, हाउस क्या है, नाउन। इसको क्वालिफाई कर रहा है adjective, that is brave, small, big. तो ये सारे होते हैं एडजेक्टिव, जो एक नाउन के बारे में बताते हैं, उसके बारे में एडिशनल इंफॉर्मेशन देते हैं। अभी एडजेक्टिव के बारे में डिटेल में बात करेंगे, अभी जस्ट एक बेसिक है, ठीक है।
अब एडवर्ब क्या होता है? Adverb qualifies a verb, adjective, adverb. तो एडवर्ब क्या करता है? ये वर्ब को क्वालिफाई करता है, ये एडजेक्टिव को भी क्वालिफाई कर सकता है, ये एडवर्ब को भी क्वालिफाई कर सकता है। अब तुम बोलोगे एक एक एग्जाम्पल हो जाए इस चीज़ पे, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, रोहन वॉक्स स्लोली, ठीक है, रोहन वॉक्स स्लोली, ये हो गया। अब तुम एक चीज़ देखो इधर, रोहन क्या है? सब्जेक्ट, ठीक है, सब्जेक्ट। वॉक्स क्या है? वर्ब। राहुल जो है वो वॉक कर रहा है, ये एक्शन है इसका, ठीक है। लेकिन इधर देखो वॉक्स स्लोली, वो कैसे मूव कर, वो कैसे वॉक कर रहा है? स्लोली वॉक कर रहा है। तो वॉक स्लोली, ये वॉक के बारे में बता रहा है कि वो कैसे वॉक कर रहा है, तेज वॉक कर रहा है या स्लोली वॉक कर रहा है। तो वॉक क्या है? इधर वॉक है नाउन, वॉक क्या है इधर ना, इधर वॉक है वर्ब, सॉरी। तो ये वर्ब के बारे में बता रहा है स्लोली। क्या रोहन स्लोली है? ये एक चीज़ बताओ मुझे, नहीं। या फिर वॉक स्लोली है? हाँ भैया उसकी वॉक स्लोली है, वो जो भाग रहा है ना वो धीरे भाग रहा है। तो ये जो स्लोली है ये क्वालिफाई कर रहा है वर्ब को, मतलब वॉक को, ठीक है। इधर क्या था? Mohan bought a big house, इसमें क्या था? हाउस के बारे में बताया जा रहा था। क्या मोहन हाउस है? नहीं। या मोहन बिग है? नहीं। हाउस कैसा है? बिग, तो इसका मतलब बिग हाउस है, ठीक है। तो बिग हो गया उधर एडजेक्टिव जो नाउन के बारे में बता रहा है, हाउस नाउन है। इधर वॉक इसका वर्ब है और इसके बाद आया ये एडवर्ब। अब तुम्हारे माइंड में एक क्वेश्चन उठ रहा होगा वैसे कि भैया ये नाउन से पहले आएगा एडजेक्टिव या ये एडवर्ब वर्ब के बाद आता है या कब आता है। तो ये सारी चीज़ें हम धीरे धीरे करके पढ़ेंगे। अभी सिर्फ ऐसा बेसिक समझ लो कि एडवर्ब क्या है और ये किस किस को क्वालिफाई करता है, एक एक एग्जाम्पल दे के मैं तुम्हें बता दे रहा हूँ, ठीक है। और अभी हम डिटेल में आएंगे, ये सारी चीज़ लिख रखी है मैंने। तुम देखो पूरे बारह पेजेस हैं, अभी हम सेकंड पेज पे हैं, तभी तो बोल रहा हूँ I don't know कि वीडियो कितनी लंबी होगी, ठीक है। लेकिन ये है आपको एक बेसिक आइडिया मिल जाएगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा कि हाँ यार चलो मुझे थोड़ा बेसिक आता है ग्रामर का, ठीक है। अब देखो कंजक्शन, कंजक्शन का जंक्शन क्या होता है? मिलाना किसी को, जंक्शन दो लोगों का मेल। जैसे तुम्हारा जंक्शन कहाँ है, तुम्हारा जंक्शन कहाँ है भाई? कैफ़े या फिर कहाँ, कहाँ है तुम्हारा कैफ़े, सबको पता है कहाँ कहाँ है तुम्हारा, कहाँ मिलते हो तुम दोनों। तो जहाँ मिलते हो वही कंजक्शन हो जाता है। तो देखो ये कंजंक्शन होता है जो दो वर्ड्स या क्लॉजेस को जोड़ता है। लाइक इधर मैं बोलूँ कि Ram and Shyam are playing cricket, तो राम है उसको एंड से जोड़ा गया है और श्याम है, तो दो सब्जेक्ट को जोड़ा गया है एंड से। बाकी ये देखो आर तुम्हारा हेल्पिंग वर्ब, प्लेइंग तुम्हारा मेन वर्ब। ये सारी चीज़ें मैं बताऊंगा तुम्हें आगे वीडियो में, कौन सी हेल्पिंग वर्ब होती है, कौन सी मेन वर्ब होती है, पहचानते कैसे हैं। बस तुम एक चीज़ समझो कि राम एंड श्याम क्या है इधर, यहाँ दो सब्जेक्ट है, उनको जोड़ कौन रहा है, एंड। ठीक है, अब यहाँ पे राम और श्याम क्या कर रहे हैं, वो एक्चुअल काम क्या कर रहे हैं, खेल रहे हैं। तो जो उसका एक्चुअल काम है उसको बोलते हैं मेन वर्ब। ये वर्ब है, क्या खेल रहे हैं, क्रिकेट खेल रहे हैं, तो क्रिकेट इसका ऑब्जेक्ट हो गया जो कि नाउन होगा। ठीक है, आगे आते हैं प्रेपोजिशन क्या होता है। प्रेपोजिशन देखो मैं तुम्हें एक चीज़ बताता हूँ, एनडीए में I think one N N D A one forty nine या वन फिफ्टी में थे, I am not sure, prepositions के दस क्वेश्चन थे। ठीक है, तो यूपीएससी बहुत ही अनसर्टेन है, पेपर में कभी दस प्रेपोजिशन डाल देगा, कभी कॉम्प्रिहेंशन डाल देगा एनडीए के में, इवन सीडीएस में होमोनियम्स डाल देता है। तो कुछ भी पैटर्न फिक्स नहीं हो पाता। तो इस वजह से जो भी सब्जेक्ट, जो भी चैप्टर्स हैं, उनको हर एक चैप्टर को अच्छे से पढ़ना होगा तुम्हें। ठीक है, तो आगे आते हैं प्रेपोजिशन पे। तो प्रेपोजिशन में देखो ये रिलेट करता है एक नाउन को या प्रोनाउन को दूसरे वर्ड्स के साथ। कैसे रिलेट करता है, देखो I saw Rajesh in a park, आपने ये कहा कि I saw Rajesh in park. अब तुम देखो आई हो गया सब्जेक्ट जो कि एक प्रोनाउन है, प्रोनाउन है, ठीक है। सॉ हो गया वर्ब, तुमने क्या किया, देखा, तो देखना हो गया मेन वर्ब। किसको देखा, राजेश को, तो राजेश हो गया ऑब्जेक्ट जो कि एक नाउन है। अब तुमने ये देखो एडिशनल चीज बताई है इन अ पार्क, जो एक प्रोनाउन, जो एक नाउन को जोड़ रही है। यहाँ नाउन क्या है, राजेश। तो तुमने देखा राजेश को इन अ पार्क, तो इन अ पार्क में ये जो इन है ना, इनसे ही तो जुड़ा है राजेश इन अ पार्क, तो इन हो गया प्रेपोजिशन। और ये जो पार्क है ना, पार्क, पार्क हो गया इसका ऑब्जेक्ट। तो ध्यान रखना हमेशा प्रेपोजिशन अपने बाद एक ऑब्जेक्ट लेती है। और मैं तुम्हें पहले बता चुका हूं कि जो ऑब्जेक्ट होता है वो नाउन होता है। तो यहाँ इन अ पार्क में ये पार्क हो गया ऑब्जेक्ट जो एक नाउन है। अब ये ऑब्जेक्ट कौन सा है, ये प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट है, मतलब ये प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है पार्क। ठीक है, तो जो प्रेपोजिशन होते हैं वो एक्चुअली में एक एडिशनल इंफॉर्मेशन बताते हैं। I saw Rajesh, ठीक है, लेकिन तुमने एडिशनल क्या बताया? इन अ पार्क। यहाँ पे इन हो गया तुम्हारा प्रेपोजिशन और पार्क हो गया इसका ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो आपने वैसे भी सुन रखे होंगे इन, एट, ठीक है, ऑन, और ये सारे जितने होते हैं वो प्रेपोजिशन होते हैं, ठीक है। आगे आते हैं, इंटरजेक्शन होता है जब आप अपनी फीलिंग्स या इमोशंस को एक्सप्रेस करते हो, like hurray we have won the match. तो ये जो हुर्रे है, ये जो वर्ड है ना हुर्रे, इसके आगे ये जो एक्सक्लेमेशन साइन लगा है इसको बोलते हैं इंटरजेक्शन। तो ध्यान रखना जब भी इंटरजेक्शन आएगा आपको इस तरीके का एक एक्सक्लेमेशन साइन दिखेगा, ठीक है। तो देखो अभी हम आठ पार्ट को कवर कर चुके हैं, अब थोड़ा थोड़ा डिटेल्स में आते हैं इन लोगों की डिटेल्स में, ठीक है। तो अभी तो हम पंद्रह मिनट में बेसिक ही कवर कर पाए हैं, मतलब ये तो अभी ऊपर की एक परत खोली है हमने, एक लेयर खोली है, ठीक है। आपको एक बेसिक आइडिया मिल गया होगा एडजेक्टिव क्या था, एडवर्ब क्या था। लाइक एडजेक्टिव का मैं बता चुका, नाउन के बारे में बताता है कैसा है। एडवर्ब क्या है, वर्ब के बारे में बताता है कि उसने काम कैसा किया, ठीक है। आगे आते हैं हम नाउन पे। अब देखो नाउन, नाउन में तुमने सुना होगा कि नाउन क्या होता है, name of a person, place और थिंग, ये तो सबने डेफिनेशन सुन रखी है। तो नाउन क्या होता है कि लाइक देखो इधर क्या है, प्रॉपर नाउन होता है, कॉमन नाउन होता है, कलेक्टिव नाउन, मटेरियल नाउन और एब्स्ट्रैक्ट नाउन। अब प्रॉपर नाउन क्या होता है? प्रॉपर होता है जब कुछ, जब कोई चीज़ बिल्कुल प्रॉपर होती है, जब वो बिल्कुल स्पेसिफिक होती है। लाइक राम है, तो कोई इंसान अगर वो राम जो है, जो राम नाम का इंसान है, वो स्पेसिफिक है ना अपने आप में। दिल्ली, क्या कोई दूसरी दिल्ली है? बाइबल, क्या कोई दूसरी बाइबल है? रामायण, महाभारत, ये सब एक ही चीज़ तो है, एक ये प्रॉपर नाउन है। रेड फोर्ट, क्या पूरी दुनिया में एक ही रेड फोर्ट है ना? कि हाँ, तो वो प्रॉपर है। तो कोई भी पार्टिकुलर चीज़ जब होती है उसको बोलते हैं प्रॉपर नाउन, ठीक है। अब आते हैं कॉमन नाउन पे। अच्छा एक चीज़ बताओ, अगर मैं तुमको बोल दूं ये जो रेड फोर्ट है या मैं बोल दूं ताजमहल है, तो इन दोनों को मिला के क्या बनेगा? ये दोनों क्या है? ये दोनों मॉन्यूमेंट्स है ना, मॉन्यूमेंट्स, ये दोनों चीज़ मॉन्यूमेंट्स है ना, मॉन्यूमेंट्स। तो अगर मैं कॉमन नाउन में इनको मॉन्यूमेंट बोल दूं तो ये ठीक है ना। तो कॉमन नाउन क्या होता है? लाइक राम हो गया, श्याम हो गया, अगर ये दोनों स्टूडेंट्स हैं, अगर ये दोनों स्टूडेंट हैं तो कॉमन नाउन में मैं इनको स्टूडेंट बोल सकता हूँ। तो यहाँ पे स्पेसिफिक नहीं है। सिटी, अब कोई भी सिटी हो सकती है, दिल्ली, अहमदाबाद, गुजरात, कुछ भी, कोई भी सिटी हो सकती है ना। बुक, बुक कोई सी हो सकती है, कोई प्रॉपर नहीं है, कॉमन है बिल्कुल, ठीक है।
अब आते हैं कलेक्टिव पे। कलेक्टिव क्या? टीम होती है तुम्हारी। टीम क्या कलेक्टिव नहीं होती? ट्वेल्व मेंबर्स की टीम होती है तो वो पूरी कलेक्टिव होती है, टीम हो गया। जूरी क्या होता है? जूरी होता है जो जजेस का ग्रुप होता है। गैंग क्या होता है? गैंग होता है रॉबर्स का गैंग होती है, जो लुटेरे होते हैं उनकी गैंग होती है, गुंडे लोगों की गैंग होती है, ठीक है। मटेरियल नाउन, मटेरियल में पता ही होगा आयरन, कॉपर, मिल्क, जो भी खाने पीने के सामान आ जाते हैं, या ये जो मटेरियल्स आ जाते हैं, मेटल्स आ जाते हैं, नॉन मेटल्स आ जाते हैं, तो ये सारे मटेरियल में आते हैं, ठीक है। एब्स्ट्रैक्ट नाउन, ऑनेस्टी हो गया, ब्रेवरी हो गया, क्या ये तुम्हें दिखती है? क्या किसी की ऑनेस्टी तुम्हें दिखती है? नहीं, वो बस फील होती है कि हाँ यार ये सामने वाला बंदा ऑनेस्ट है। ब्रेवरी, क्या ब्रेवरी तुम दिखा सकते हो किसी को? मतलब ऐसे सामने से फिजिकल सेंस में कि ये लो भाई, ये मेरी दो किलो ब्रेवरी तुम रख लो और तुम्हारी जो पाँच किलो की ब्रेवरी है वो दे दो मुझे, मुझे थोड़ा कुछ काम है। तो वो जैसे बोलते हैं ना कि भाई देखो मेरे पास भी आयरन है, तुम्हारे पास भी कुछ आयरन है, तो आप ये वाला आयरन ले लो, मेरे को ये वाला यूज़ करना है। तो ऐसे तो कुछ नहीं होता ना, तो किलो वगैरह में तो ये कुछ होता नहीं ब्रेवरी कि भाई किलो में होने लग जाए इस तरीके से कुछ भी, ठीक है। तो ये सिर्फ चीज़ फील की जा सकती है। और तुम्हारा जैसे ये आ गया इधर सबसे अच्छा लव, इससे कौन वाकिफ़ नहीं है, ठीक है। तो लव क्या है? लव एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, इसको फील नहीं किया जा सकता, इसको फील किया जा सकता है, दिखाया नहीं जा सकता, ठीक है। बोलते हैं ना यार, चलो छोड़ो, अभी आगे नहीं जाते हैं डीप में, बस ऐसे ही समझ लेते हैं। तो देखो सबसे पहली चीज़ तो ध्यान रखना, ये जो कॉमन नाउन और कलेक्टिव नाउन होते हैं ये काउंटेबल नाउन होते हैं। आप एक चीज़ बताओ, कितने स्टूडेंट हैं आप गिन सकते हो ना? हाँ। कितनी बुक्स हैं आप गिन सकते हो ना? हाँ। आपको अगर चार नेम बता दिए जाएँ तो आप उनको गिन सकते हो ना? हाँ बिल्कुल। टीम हो गया, क्या आप टीम को नहीं गिन सकते? कितनी टीम्स खेली हैं? टेन टीम्स खेली हैं। अब मटेरियल नाउन को देखो, क्या आप बता सकते हो मटेरियल नाउन में कि भाई पाँच ग्राम मिल्क है, सॉरी पाँच मिल्क है या छः मिल्क है, उसको नंबर में क्लासीफाई नहीं कर सकते हो ना? क्या तुम ऐसे बोल सकते हो भाई छः कॉपर है मेरे पास या सात आयरन है? ऐसा नहीं बोल सकते ना, उसकी एक क्वांटिटी होती है, केजी होगा या ग्राम होगा या कुछ भी होगा। तो ये अनकाउंटेबल नाउन होते हैं जिसको काउंट नहीं कर सकते। काउंट का मतलब वन टू थ्री होता है, ठीक है। अब ऐसे भी नहीं बोल सकते कि भाई मैं तुमसे ना एक हज़ार लव करता हूँ, तो सामने वाला बोले यार मैं तो तुमसे एक लाख लव करती हूँ। तो ऐसे कुछ नहीं होता है कि एक लाख या हज़ार लव, ठीक है। वहाँ पे क्या होता है, ये जितनी भी ऑनेस्टी, ब्रेवरी, लव, लॉयल्टी, ये सब अनकाउंटेबल नाउन है। सॉरी लॉयल्टी यार ये मैं कहाँ से वर्ड ले आया, कलयुग में ये तो चीज़ एग्जिस्ट ही नहीं करती है।
कलयुग चल रहा है भाई, लॉयल्टी तो एग्जिस्ट नहीं करती, कट्टा मारो उस पर, ठीक है। तो मटेरियल और एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो गया आपका अनकाउंटेबल नाउन, और कॉमन और कलेक्टिव नाउन हो गया काउंटेबल नाउन। अच्छा, अब ये जो प्रॉपर नाउन है ना, जैसे राम हुआ, दिल्ली हुआ, बाइबल हुआ, रेड फोर्ट हुआ, या कुछ भी पार्टिकुलर चीज़ का नाम हुआ, तो ये जो है ना वो अनकाउंटेबल नाउन होता है, ध्यान रखना, ठीक है। अब तुम बोलोगे इधर जैसे कि भैया राम है, अगर कोई इंसान है तो उसको तो हम गिन सकते हैं ना, एक है, दिल्ली भी एक है। हाँ भाई गिन सकते हो, बट ये फिर भी अनकाउंटेबल होता है, क्योंकि ऐसे तुम उसमें यूज़ नहीं कर सकते ना सेंटेंस में कि वन राम। एक्चुअली मैं वहाँ गया था और मैं वहाँ ना, मैंने वहाँ दो दिल्ली देखी, तीन दिल्ली देखी, ऐसा थोड़ी होता है भाई कि मैंने वहाँ चार रेड फोर्ट देखे। भाई एक रेड फोर्ट है तो एक ही होगा। हाँ नो डाउट एक है तो काउंटेबल है, बट अनकाउंटेबल क्यों है कि अब तुम उसको एक से ज़्यादा बार नहीं बोल सकते कि मैंने उधर पाँच दिल्ली देखी, ठीक है। तो इस वजह से ये अनकाउंटेबल है। बाकी इतना गौर में नहीं जाना है, बस इतना तुमको एक बेसिक आइडिया मिल गया होगा कि material, abstract, collective, common, proper कैसे कैसे है। आगे आते हैं। अभी देखो चाय है, टी, क्या तुम टी को गिन सकते हो? मुझे ये बताओ सबसे पहले तो, टी को गिन सकते हो कि चार चाय, छह चाय? नहीं भाई, ये मटेरियल नाउन है। वो जो तुम बोलते हो ना कि भैया चार चार देना, चार चाय देना या दो चाय देना टपरी वाले को, वो सिर्फ तुम ऐसे बता रहे हो चार कप चाय देना या दो कप्स में चाय देना, लेकिन चाय जो है वो एक मटेरियल नाउन है, अनकाउंटेबल नाउन है। चेयर क्या है? कॉमन नाउन है बिल्कुल। इंक तुम्हारा मटेरियल नाउन है, सॉन्ग कॉमन नाउन है, म्यूजिक, म्यूजिक एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, एयर मटेरियल नाउन है। तो ये सारे हो गए, ठीक है। आगे आते हैं, देखो अगर कोई कॉमन नाउन है जैसे प्लेयर है, अब वो कोई भी प्लेयर हो सकता है ना, लाइक टीम इंडिया के जो इलेवन प्लेइंग इलेवन है उसमें ग्यारह प्लेयर्स खेलते हैं, तो प्लेयर तो हो गया एक कॉमन, लेकिन रोहित शर्मा या विराट कोहली क्या हो गए, ये प्रॉपर हो गए। तो अगर प्लेयर को अगर हम प्लेयर्स कर दें, उसका प्लूरल कर दें, एक प्लेयर को प्लेयर्स कर दें, तो वो भी कॉमन नाउन ही होगा, ठीक है। लेकिन, लेकिन जब आप प्लेयर्स को एक वर्ड दे देते हो जो कि टीम, तो ये टीम कलेक्टिव नाउन हो जाती है। प्लेयर्स कॉमन नाउन है, प्लेयर्स कलेक्टिव नाउन नहीं है। लेकिन अगर तुमने उसको एक नाम दे दिया, टीम नाम दे दिया, तो अब ये जो टीम है इसके अंदर जो बारह प्लेयर हैं या पंद्रह प्लेयर हैं, अब ये कलेक्टिव नाउन है टीम, ठीक है।
तो जब भी हम देखते हैं किसी आइडेंटिफाई करते हैं ना वर्ड को, तो काउंटेबल अनकाउंटेबल, तो सबसे पहले उसको कॉमन कलेक्टिव मटेरियल एब्स्ट्रैक्ट में देखो, ठीक है। आगे आते हैं, इधर देखो, जैसे football is my favourite game, तो फुटबॉल एक पार्टिकुलर गेम कर दिया कि भाई जो फुटबॉल है ना वो मेरा पार्ट, वो मेरा फेवरेट गेम है। तो फुटबॉल यहाँ पे पार्टिकुलर कर दिया, तो यहाँ पे ये हो गया प्रॉपर नाउन, प्रॉपर नाउन हो गया, ठीक है। I bought a football yesterday, यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे तुमने क्या बोला कि मैंने एक फुटबॉल खरीदी कल, तो मतलब तुम क्या फुटबॉल मतलब एक स्पेसिफिक चीज़ खरीदी तुमने, फुटबॉल तो कितनी भी हो सकती है ना यार, तो यहाँ पे ये कॉमन नाउन है। लेकिन यहाँ पे तुमने गेम को स्पेसिफाई कर दिया बिल्कुल कि फुटबॉल जो है वो मेरा फेवरेट गेम है, ठीक है। आगे आते हैं, अब इधर देखते हैं कि नाउन के फंक्शन क्या होते हैं। देखो नाउन सब्जेक्ट बन सकता है, ऑब्जेक्ट बन सकता है, ये मैं तुम्हें बता चुका था। जैसे मोहन बॉट अ कार, तो मोहन तो हो गया सब्जेक्ट, उसने खरीदा क्या, कार खरीदा, तो कार हो गया तुम्हारा ऑब्जेक्ट, और जो सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट होते हैं वो नाउन होते हैं। अब तुम बोलोगे भैया ये प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट और ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट क्या है, तो मेरे भाई कोई बात नहीं, अभी पाँच मिनट का वेट करो, सब समझ में आएगा, सब बता दूँगा ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट क्या होता है, ठीक है। थोड़ा सा बिलीव रखो, थोड़ा सा पेशेंस रखो, ठीक है। देखो यहाँ पे सबसे पहले तो एक सेंटेंस को देखो, जो जो करा रहा हूँ वो वो समझते चलो, उससे बहुत कुछ समझ आएगा। यहाँ पे देखो, Mohan broke a chair, Rohan broke a chair, तो यहाँ पे रोहन तो हो गया नाउन, ठीक है, उसने तोड़ा, ब्रोक हो गया चेयर, मतलब ब्रोक हो गया वर्ब, उसने क्या काम किया, एक्शन क्या किया, वर्ब। अब जो वर्ब है, जो एक्शन किया, उसने क्या किया, ब्रोक किया, किस चीज़ को, चेयर को, तो चेयर हो गया नाउन, मतलब ऑब्जेक्ट हो गया चेयर, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट, इस तरीके से जो ऑब्जेक्ट होते हैं वो नाउन होते हैं। तो ये देखो जो वर्ब होती है ना वो दो टाइप के आंसर देती है, ध्यान रखना, एक वॉट का और एक हुम का, ठीक है। तो जब भी हम ऑब्जेक्ट देखते हैं अपने सब्जेक्ट में, हम अपने जब सेंटेंस में ऑब्जेक्ट को क्लासीफाई करते हैं कि हमारे सेंटेंस में ऑब्जेक्ट है या नहीं, तो उसके लिए हमें वर्ब से दो सवाल करने पड़ते हैं। वर्ब से हमें दो क्वेश्चन करने पड़ते हैं कि वर्ब हमें ये बता कि ये जो ब्रोक किया है ये तूने क्या किया है, या फिर हुम, किसको किया है। तो इसने कहा रोहन ब्रोक अ चेयर, तो broke what, broke what chair, ठीक है, हमें व्हाट का आंसर मिल गया। तो नो डाउट ये जो चेयर है, ब्रोक व्हाट चेयर, चेयर तुम्हारा नाउन हो गया, चेयर तुम्हारा ऑब्जेक्ट हो गया, ठीक है। अब आगे देखो, द टीचर पनिश्ड कुणाल। अब द टीचर ये तो हो गया सब्जेक्ट जो कि नाउन है, पनिश्ड क्या हुआ, पनिश्ड हुआ वर्ब, कि तुम ना पनिश कर रहे हो, मतलब तुमने काम किया तो वर्ब हो गया। अच्छा अब आगे है पनिश्ड हुम, जैसे वर्ब दो काम लेती है, या तो पूछेगी व्हाट या पूछेगी हुम, या तो पूछेगी क्या या पूछेगी कौन। तो द टीचर ने पनिश किया, कोई भी काम हुआ तो उस काम में दो चीज़ पूछी है, क्या और क्यों। तो वर्ब के दो काम, क्या और क्यों, व्हाट और हुम। तो पनिश्ड व्हाट, यहाँ पे व्हाट का तो आंसर नहीं है, लेकिन यहाँ पे पनिश्ड हुम, हुम का आंसर है। पनिश्ड हुम, किसको पनिश किया, कुणाल को। तो यहाँ कुणाल हो गया ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो तुम्हें ये कॉन्सेप्ट अच्छा लगा होगा, तुमको समझ आया होगा कि हाँ वर्ब जो है वो दो चीज़ पूछती है ऑब्जेक्ट से, अगर ये दो चीज़ें होंगी, इन दोनों में से कोई एक चीज़ होगी तो इसका मतलब वो ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो यही लिखा हुआ है मैंने, जब हम ऑब्जेक्ट को फाइंड करते हैं तो हम ये देखते हैं, वर्ब से ये पूछते हैं कि क्या तुम्हें व्हाट और हुम का आंसर पता है, ठीक है। आगे आते हैं, यहाँ पे देखो, यहाँ पे तुम और अच्छे से समझ पाओगे। Ajay plays cricket with Kunal, यहाँ पे तुम एक एक चीज को तोड़ो। अजय हो गया तुम्हारा सब्जेक्ट जो कि नाउन है, प्ले हो गया तुम्हारा वर्ब, वर्ब क्या है, काम किया, क्या काम किया, प्लेज। अच्छा अब तुम ये जो वर्ब है इससे मैंने बोला था तुम दो चीज पूछोगे, या तो पूछोगे व्हाट या पूछोगे whom. Ajay plays what cricket, अरे भाई व्हाट का आंसर मिल गया, प्लेज व्हाट क्रिकेट, तो क्रिकेट हो गया ऑब्जेक्ट, ठीक है। विद कुणाल, अब मैंने तुम्हें बोला था कि प्रेपोजिशन के टाइम पे कि जब भी कोई प्रेपोजिशन आती है तो वो प्रेपोजिशन अपने साथ एक ऑब्जेक्ट लेती है और ऑब्जेक्ट हमेशा एक नाउन होता है, ध्यान रखना, ऑब्जेक्ट हमेशा एक नाउन होगा, ठीक है। तो देखो क्रिकेट विद कुणाल, अब यहाँ पे विद क्या है, विद है यहाँ पे प्रेपोजिशन। अब विद के बाद हमेशा प्रेपोजिशन, प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट आएगा। प्रेपोजिशन हमेशा अपना प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट लेती है जो कि एक नाउन होता है। तो विद आ गया इधर, कुणाल क्या है इसका नाउन, मतलब प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट जो कि एक नाउन है, ठीक है।
तो अब तुम्हें दो चीज़ तो पता पड़ गई होंगी कि फंक्शन ऑफ नाउन में मैं जो तुम्हें इधर बता के आया था कि सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट और प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट, ये तुम्हें तीन चीज़ कवर हो गई होंगी कि देखो सब्जेक्ट इधर कैसे ये नाउन हुआ, ऑब्जेक्ट मैंने तुम्हें बता दिया कैसे करते हैं कि पूछते हैं इससे व्हाट और हुम, जो व्हाट और हुम का आंसर देते हैं वो ऑब्जेक्ट बन जाते हैं, ठीक है। प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट ये जो थर्ड वाला है इसके लिए मैं तुम्हें बता चुका, उसके लिए एक प्रेपोजिशन आना जरूरी होता है और उस प्रेपोजिशन के बाद उसका ऑब्जेक्ट आता है जिसको प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट बोलते हैं, ठीक है। अब आगे आते हैं, एक सेंटेंस और है उससे और अच्छे से समझते हैं, ठीक है। आपको ना एक इस वाली, इस वाली वीडियो से आपको एक बेसिक आइडिया मिल जाएगा पूरे इंग्लिश का, कैसे सेंटेंसेस का फॉर्मेशन होता है, ठीक है, किसके बाद कौन सा Parts Of Speech आता है, ये प्रेपोजिशन के बाद कब नाउन आता है, कब ऑब्जेक्ट आता है, वो सारी चीज़ें हम कवर कर लेंगे, ठीक है। अब देखो इधर अजय प्लेज क्रिकेट, सबसे पहले यहाँ तक देखो, अजय सब्जेक्ट है जो कि नाउन है, प्लेज क्या है verb, what plays what cricket, cricket इसका मतलब क्रिकेट हो गया ऑब्जेक्ट, ठीक है। विद कुणाल, ठीक है, इसका मतलब विद हो गया प्रेपोजिशन, कुणाल हो गया प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। इन द पार्क, अच्छा इसका मतलब भैया एक सेंटेंस में दो प्रेपोजिशन आ सकते हैं, तो ध्यान रखना अगर दो प्रेपोजिशन आए हैं तो उनके साथ दो ही ऑब्जेक्ट आएँगे। तो विद के साथ कुणाल आया जो कि एक नाउन है, इन के साथ पार्क आया जो कि एक नाउन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं तुम्हारा ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। तो तुम्हारा ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट और प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट जो कि एक नाउन होता है, तीनों ही नाउन होते हैं, सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट और object complement, subject complement, prepositional object, ये सब नाउन होते हैं, ठीक है। और मैं तुम्हें बता चुका हूँ कि प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट कौन सा होता है। जैसे देखो इधर अजय क्या है मुझे बताओ, सब्जेक्ट जो कि एक नाउन है, क्रिकेट क्या है एक ऑब्जेक्ट जो कि एक नाउन है। अच्छा ऑब्जेक्ट पता, पट, पता कैसे पड़ेगा जब हम पूछते हैं वर्ब से व्हाट और हुम। विद क्या है प्रेपोजिशन, तो उसके साथ प्रेपोजिशन ऑब्जेक्ट आएगा जो कि एक नाउन है। तो तुम्हारा सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट और प्रेपोजिशन ऑब्जेक्ट तीनों चीज कवर हो गई, ठीक है। अब आगे आते हैं, अब बात करते हैं सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट की। देखो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट में क्या होता है कि यहाँ पे ना हमें सब्जेक्ट के बारे में कुछ बताया जाता है, हमें एक्शन नहीं किया जाता, हमें सिर्फ सब्जेक्ट के बारे में बताया जाता है। अच्छा देखते हैं कैसे। जैसे इधर देखो, Aman is a teacher, Aman एक टीचर है, तो अमन क्या है, नाउन है जो कि एक सब्जेक्ट है, ठीक है।
Is a teacher, मुझे एक चीज़ बताओ, क्या अमन ने यहाँ पे कुछ काम किया है? नहीं भैया, उसने कुछ काम नहीं किया, उसको तो सिर्फ बताया जा रहा है कि अमन जो है ना, अमन अमन ये टीचर है। अच्छा, इसका मतलब यहाँ पे कुछ एक्शन नहीं हो रहा, यहाँ पे सिर्फ बताया जा रहा है सब्जेक्ट के बारे में, कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन दी जा रही है। ओके, तो यहाँ पे ये जो लिंकिंग वर्ब होती है ना इज, यहाँ पे यही मेन वर्ब होती है। यहाँ पे जरूरी नहीं कि एक्शन होगा, यहाँ पे ये जो वर्ब होती है इज, यही मेन वर्ब होती है और यही लिंकिंग वर्ब होती है जो लिंक करती है। ठीक है, तो भैया अब यहाँ पे जब एक्शन नहीं है तो इसका मतलब अब यहाँ पे ऑब्जेक्ट नहीं होगा। बिल्कुल भाई, जब यहाँ पे एक्शन वर्ब नहीं है, एक्शन नहीं है, तो इसका मतलब वॉट और हुम भी नहीं होगा। तो अब तुम यहाँ पे देखो, ये जो अमन इज अ टीचर है ना, ये जो ए टीचर है, ये सब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट हुआ। अमन क्या है? सब्जेक्ट। तुमने सब्जेक्ट को, तुमने सब्जेक्ट को सिर्फ कॉम्प्लीमेंट दिया है। ये जो सब्जेक्ट है ना अमन, इसको कॉम्प्लीमेंट दे दिया कि भाई तुम टीचर हो। तो अमन को बताया गया है कि ये टीचर है, ना कि इससे कुछ काम कराया गया, ना कि इससे कुछ एक्शन कराया गया, सिर्फ बताया गया है। तो इस वजह से ये हो गया सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, जो कि एक नाउन होता है। अब ये जो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, या तो वो नाउन हो सकता है या एडजेक्टिव हो सकता है। ये चीज़ मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा, सबसे पहले सिर्फ इतना समझ लो कि ये जो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है इधर ये नाउन है, ठीक है, इज अ टीचर। आगे आते हैं, ठीक है, आगे आते हैं। जो हेल्पिंग वर्ब होती है ना, वो एक्चुअली डिसाइड करती है कि नेचर क्या होगा टेंस का। लाइक इज, वॉज या बोल सकते हैं विल। इज मतलब प्रेजेंट टेंस है, वॉज मतलब कोई चीज़ पास्ट में थी, विल मतलब कोई चीज़ बाद में होगी। तो हेल्पिंग वर्ब जो है, या कुछ भी वर्ब हो गया, इज वगैरह हो गया, ठीक है, जो हेल्पिंग वर्ब्स होती हैं वो सिर्फ टेंस को डिफाइन करती हैं कि उसका नेचर क्या होगा। जैसे मैं तुम्हें एक एग्जांपल देके बता देता हूँ, ठीक है, उससे तुम लोगों को पूरा क्लियर हो जाएगा अच्छे से, ठीक है, कि इस सेंटेंस का मीनिंग क्या है। Helping verb defines the nature, ये हमें समझ नहीं आया, ठीक है, तो समझा देते हैं भाई, कोई बात नहीं। देखो यहाँ पे मैं तुम्हें जैसे एक सेंटेंस लिखता हूँ, आई वॉज प्लेइंग, आई की जगह छोड़ो ही कर लो, ठीक है, he was playing cricket, he was playing ludo, he was playing ludo, ठीक है, he is playing ludo, he is playing ludo, he is playing ludo.
He will play ludo, will play ludo. अब तुम देखो यहाँ पे वॉज क्या है, इज क्या है और विल क्या है। ये क्या है? ये हेल्पिंग वर्ब है, क्योंकि जो मेन वर्ब है वो तो प्ले है ना, खेलने का काम तो मेन है ना, लेकिन ये क्या है, वॉज, is और विल, ये हेल्पिंग वर्ब है। और मैंने क्या बोला, हेल्पिंग वर्ब डिफाइन करती हैं कि नेचर क्या होगा टेंस का। तो नेचर वॉज क्या है, पास्ट, तो यहाँ पे पास्ट में वो क्रिकेट खेल रहा था। ही इज प्लेइंग क्रिकेट, वो मतलब खेल रहा है। तो प्लेइंग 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 तो मेन वर्ब है, लेकिन ये जो हेल्पिंग वर्ब है ये नेचर बता रही है कि पास्ट है या प्रेजेंट है या फ्यूचर है। होप सो पूरा समझ आ गया होगा कि सिर्फ जो हेल्पिंग वर्ब है वो नेचर बताती हैं टेंस का कि वो पास्ट है, प्रेजेंट है या फ्यूचर है। वो ये डिसाइड नहीं करती हैं कि वो एक्शन क्या हो रहा है। ठीक है, ठीक है, आगे आते हैं। हाँ, और इस चीज़ का ध्यान रखना, ये जो लिंकिंग वर्ब होती है वो कनेक्ट करती है सब्जेक्ट को सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट से। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट मतलब सब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट दिया जा रहा है सब्जेक्ट को। अब तुम देखो ये जो टीचर है क्या ये एक नाउन नहीं है? बिल्कुल है। तो मैं क्या बोल के आया था, जो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट है, ये सारे क्या हैं? ये सारे के सारे नाउन हैं। ठीक है, ठीक है, अब आगे आते हैं। होप सो यहाँ तक तो मैं पूरा क्लियर हो गया होगा चालीस मिनट में जितना कुछ पढ़ाया है। अभी तो बहुत कुछ है पढ़ाने के लिए, आगे आते हैं। ठीक है, अब प्रोनाउन, प्रोनाउन क्या होता है? एक्चुअली प्रोनाउन जैसे मैं तुम्हें बता चुका, बार बार नाउन का रिपीटेशन ना हो इस वजह से प्रोनाउन को लेके आते हैं। इसका सेम काम होता है जैसे नाउन का काम होता है, सब्जेक्ट बनना, ऑब्जेक्ट बनना, प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट बनना, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनना या ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनना। वो मैं तुमको बता चुका हूँ कि ये सब्जेक्ट कब बनता है, आगे होता है जब, ऑब्जेक्ट कब बनता है जब वर्ब से पूछा जाता है क्या, व्हाट या हुम, क्या और क्यों, क्या और कौन। प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट प्रेपोजिशन के बाद आता है, होता क्या है वो नाउन, लेकिन नाउन की जगह क्या यूज कर सकते हैं, प्रोनाउन। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट अभी बता के आया हूँ, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट मतलब सब्जेक्ट के बारे में बताता है, उसका एक्शन नहीं बताता, उसको सिर्फ बताता है Aman is a teacher, Rahul is a, Rahul is a cricketer. तो राहुल के बारे में कुछ बताया जा रहा है। तो जब भी ध्यान रखना सेंटेंस में किसी के बारे में कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन दी जाएगी तो वो मोस्टली ना सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट होगा। ठीक है, आगे आते हैं। Aman bought a bag for Aarti, Aman ने एक बैग खरीदा आरती के लिए। अच्छा भाई, बैग देख रहे हो, दोस्तों में खर्च नहीं करेगा भाई, नहीं करेगा अमन, बिल्कुल नहीं करेगा, नहीं करेगा भाई, दोस्तों में खर्च नहीं करेगा, लड़की के लिए बैग भी लिए चलता है। तो अमन की जगह क्या लिख लिया, ही, तो इसका मतलब ये जो नाउन है इसकी जगह हम ये प्रोनाउन लिख सकते हैं ही, ठीक है। अब इधर देखो, what a bag, उसने क्या खरीदा, ए बैग, तो बैग को बता सकते हैं इट। तुम वहाँ पे बता रहे हो इस चीज़ को कि अमन ने ना, उसने ही, वह, ही what it, it मतलब ये बैग, फॉर हर, हर मतलब आरती, आरती के लिए, हर मतलब कब आता है, जब लड़की के लिए आता है, हिज लड़के के लिए आता है, इट्स नॉन लिविंग थिंग के लिए आता है, जैसे ये नॉन लिविंग थिंग है इट, आरती क्या है, लिविंग थिंग है, लड़की है तो हर आ गया, ठीक है। आगे आते हैं, अब है तुम्हारा एडजेक्टिव, ठीक है। एडजेक्टिव का मैंने बताया था तुमको कि एक ये नाउन के बारे में या प्रोनाउन के बारे में बताता है कि उसके बारे में कुछ क्वालिफाई करता है। ध्यान रखना ये ऑलवेज कम, देखो मोस्टली क्या होता है, ये नाउन से पहले आता है, नाउन से पहले आता है, ध्यान रखना। नाउन के साथ तो आएगा, हमेशा नाउन के साथ आएगा, क्योंकि इसी को तो नाउन को क्वालिफाई करना है, यही चीज़ तो नाउन को क्वालिफाई करेगी। जैसे Mohan wrote a romantic letter to Riya, देख रहे हो भाई, रोमांटिक लेटर लिखा जा रहा है। क्या तुम्हारे पास है कोई है लिखने के लिए रोमांटिक लेटर? खैर छोड़ो यार, तुम्हारे पास तो, तुम इतने नल्ले हो, बेरोजगार हो, मतलब सोचो यार। <laughs> Mohan wrote a romantic letter, देखो यार मोहन ने, जो कि एक सब्जेक्ट है, रोट हो गया वर्ब, ठीक है, मोहन ने लिखा लेटर मतलब ऑब्जेक्ट, नाउन, ठीक है, टू रिया, टू क्या है, प्रेपोजिशन, प्रेपोजिशन ने अपना ऑब्जेक्ट ले लिया जो कि रिया है, जो कि नाउन है, ठीक है। भैया उसने रोमांटिक लेटर लिखा, इसका मतलब रोमांटिक लेटर लिखा, इसका मतलब यहाँ पे ये हो गया एडजेक्टिव। कैसा लेटर लिखा, रोमांटिक लिखा या सैड लिखा, सैड लेटर, या फिर बोल सकते हैं और कैसा लेटर लिखा, आ, या फिर लेटर की कोई और क्वालिटी। देखो जैसे मैं बताता हूँ, ये एक लड़का है बॉय, ठीक है, तुम बोल रहे हो कि उस बॉय की कुछ क्वालिटी बता रहे हो, तुम हमेशा क्या बोलते हो, sad boy, rich boy, rich boy, ठीक है, या फिर बोल सकते हो कि, अ, शॉर्ट बॉय, शॉर्ट बॉय, ठीक है, या फिर बोल सकते हो इंटेलिजेंट बॉय या इंटेलिजेंट गर्ल। तो ये जितने भी तुम नाउन से पहले, बॉय से पहले जो लगा रहे हो ना, सैड, रिच, शॉर्ट, इंटेलिजेंट, ये सब एडजेक्टिव होते हैं जो मतलब नाउन के बारे में बता रहे हैं कि नाउन तुम्हारा ऐसा है। तो ध्यान रखना, एडजेक्टिव मोस्टली क्या बताते हैं, नाउन तुम्हारा कैसा है उसके बारे में बताते हैं, ठीक है। जैसे देखो इधर टाइप्स में देखो, क्वालिटेटिव एडजेक्टिव, उसके बारे में क्वालिटी बताते हैं। कैसे, देखो जैसे कि ओपिनियन, कि he was a nice girl, he was a nice girl, भाई वो ना, वो ना बहुत अच्छी लड़की थी, वो he was a nice girl, वो बहुत अच्छी लड़की थी, मेरे दिल में सिर्फ वो रहती थी, लेकिन उसके दिल में मेरे जैसे दस रहते थे, तो वो इतनी अच्छी लड़की थी, ठीक है। तो जो ज़्यादा अच्छे लोग होते हैं वो ये वाले काम करते हैं, दस दस को रखते हैं, ठीक है। <laughs> तो यहाँ पे क्या है, ये ओपिनियन है नाइस, कि वो कितनी अच्छी है, वो ओपिनियन है तुम्हारा। किसी का ओपिनियन हो सकता है कि वो बहुत बुरी हो, लाइक हर किसी को अपनी एक्स बुरी लगती है, तो उसका ओपिनियन क्या होगा, बैड, गंदी लड़की है, या चीट, चीटर, चीटर लड़की है। तो ये सब क्या है, ये तुम्हारा है ओपिनियन, तुम्हारा ओपिनियन नाइस है, बैड है, कूल है, या फिर होता ना you are a hot girl, तो हॉट भी क्या है तुम्हारा ओपिनियन है भाई। <laughs> तुम्हें वो हॉट लग रही है तो लग रही है, शायद दूसरे वाले को कुछ भी ना लग रहा हो। तो यहाँ पे ना तुम देखो क्वालिटी बता रहे हो लड़की की कि वो कैसी है, किसी इंसान की क्वालिटी बता रहे हो, उसको बोलते हैं क्वालिटेटिव एडजेक्टिव। या फिर हो सकता है कि big, short, tall, handsome, handsome नहीं सॉरी, हैंडसम तो तुम्हारा क्वालिटी हो जाएगी, ठीक है, हैंडसम तुम्हारी क्वालिटी हो जाएगी, तुम्हारा ओपिनियन हो जाएगा कि वो कैसा है, हैंडसम है तो ये तुम्हारा ओपिनियन। लेकिन जब बात आए ना बिग, टॉल, शॉर्ट, तो ये साइज हो गया। एज कि वो न्यू है, जैसे this was a new car, ये नई कार थी भाई, या this is a new car, ये नई कार है, तो न्यू ओल्ड ये तुम्हारी एज बताती है। अच्छा, you have that circular ring, वो you have that circular something, कुछ भी सर्कुलर कोई चीज़, तो ये शेप हो गई। कलर क्या है, कलर क्या है उस चीज़ का, like I have red shirt, जैसे मैं बोलूँ कि I like I like red shirt, मेरे को रेड शर्ट बहुत पसंद है, नो डाउट मेरे को रेड और ब्लैक बहुत पसंद है भाई, अच्छा लगता हूँ मैं खुद को अच्छा लगता हूँ रेड और ब्लैक में, दुनिया का क्या है, ठीक है। <laughs> तो कलर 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 जब आती है तो वहाँ पे तुम क्या बोलते हो, शर्ट क्या है, नाउन। यहाँ पे शर्ट कैसी है, रेड, तो रेड भी एडजेक्टिव है, लेकिन कैसा है, क्वालिटी एडजेक्टिव है, क्वालिटेटिव एडजेक्टिव है, कलर बता रहा है, ठीक है। आगे आते हैं मटेरियल। वैसे कोई स्टिक है, स्टिक है, कोई छड़ी है, तो वो क्या वुडन है या फिर बोल सकते हो आयरन स्टिक है, तो आयरन एक मटेरियल होगा, वुडन एक मटेरियल हो गया। तो ध्यान रखना इन सबको नाउन को जो क्वालिफाई करते हैं वो एडजेक्टिव होते हैं। तो तुमको देखो एडजेक्टिव का एक बेसिक आइडिया तो मिल गया होगा कि भैया ये हमेशा नाउन से तो पहले आ रहा है, ये नाउन से पहले क्यों आ रहा है कि ये नाउन के बारे में कुछ बताते हैं, नाउन से पहले आ रहा है और ये नाउन के बारे में कुछ बताते हैं कि वो जो लेटर है वो कैसा है, उसका ओपिनियन अपने बारे में या उसकी साइज बताते हैं, एज, शेप, कलर या मटेरियल। आगे आते हैं क्वांटिटेटिव। तुमने सुना होगा आई हैव फ्यू कार, ठीक है, आई हैव फ्यू कार्स, या फिर बोल सकते हो how many girlfriends you have, तुम्हारे पास कितनी गर्लफ्रेंड्स हैं। तो ये क्वांटिटेटिव, देखो एक चीज़ बताओ, जैसे मैं तुम्हें क्वेश्चन पूछूं how many, how many G F you have, कितनी लड़कियाँ हैं तुम्हारे पास girlfriends, how many girlfriends आएगा, तो ध्यान रखना क्योंकि मैनी काउंटेबल होता है और कई सारे होते हैं, तो how many girlfriends you have, तो यहाँ पे गर्लफ्रेंड्स क्या है, नाउन है। भैया आपने बोला था कि एडजेक्टिव नाउन से पहले आते हैं मोस्टली, और ये जो मैनी है क्या तुम्हें ये नाउन के बारे में नहीं बता रहा? गर्लफ्रेंड्स कितनी, मैनी कितनी, सम बोल सकते हो, आई हैव सम गर्लफ्रेंड्स, कुछ हैं मेरे पास। जैसे तुम बोलो एक क्लास में these all girls are mine, किसी क्लास में घुस गए तुम और भाई अपने मन ही मन में सोच रहे हो जब मेरा नौकरी लग जाएगी ना तो भाई फिर तो सारी लड़कियों में से जो लड़की पसंद होगी वो ये वाला, these all girls are mine. तो ये जो गर्ल्स हैं इन सबको देखो, यहाँ ऑल आ गया गर्ल्स से आगे, तो गर्ल्स कितनी, ऑल। तो यहाँ से तुम समझ सकते हो कि ये जो ऑल है, लिटिल है, मच है, सम है, ये सब क्या बताते हैं, क्वांटिटी बताते हैं, ये क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव है।
कार्डिनल ध्यान रखना, वन टू थ्री कार्डिनल होते हैं और ऑर्डिनल होते हैं फर्स्ट एंड लास्ट। अब चलो इनके ऊपर भी एक एग्जांपल ले ही लेते हैं भाई। अब वीडियो अब लंबी हो रही है तो कोई बात नहीं, अच्छे से समझ ही लेते हैं। I have, I have four bats, मेरे पास ना चार बल्ले हैं भाई क्रिकेट के लिए। तो फोर क्या है? कार्डिनल एडजेक्टिव। कार्डिनल एक दो तीन चार पाँच छः करके कार्डिनल है जो क्वांटिटी बताता है, क्वांटिटी कितना है, तो cardinal, quantitative, cardinal quantitative adjective. Bats क्या है? नाउन। नाउन से पहले एडजेक्टिव। कौन सा एडजेक्टिव? कार्डिनल है भैया। कार्डिनल कौन से होते हैं? क्वांटिटेटिव होते हैं। ठीक है, अब मैं तुमसे बोलने लग जाऊँ, मैं तुमसे बोलने लग जाऊँ कि भाई देखो ना, तुम लोग यार पढ़ते वढ़ते तो हो नहीं भाई, मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ तुम लोगों को, मैं जितना कर सकता हूँ अपनी, अपनी प्रिपरेशन में से भी आप लोगों के लिए टाइम निकाल के मैं जितना तुम्हारे लिए कर सकता हूँ वो कर रहा हूँ, लेकिन तुम मेरी इस स्ट्रेटजी को फॉलो नहीं कर रहे हो, तुम सच्ची में सक्सीड नहीं होना पा रहे हो, नहीं हो पा रहे हो भाई, तुम कोशिश ही नहीं कर रहे हो, जितना मैं तुम्हें करा रहा हूँ उतना ही नहीं पढ़ पा रहे हो। तो अब ना this will be my last class, अब ये जो मेरी क्लास होने वाली है वो मेरी लास्ट क्लास होगी, इसके बाद अब कोई भी क्लास नहीं होगी, लास्ट क्लास या लास्ट लेक्चर, लास्ट लेक्चर। तो यहाँ पे लेक्चर क्या है? नाउन। नाउन से पहले क्या है? लास्ट। तो लास्ट क्या है? लेक्चर लास्ट है। अब, अब जो लेक्चर है ना वो लास्ट है, तो इसका मतलब तुम बता रहे हो उसको एडजेक्टिव हो गया लास्ट, कि अब जो ऑर्डिनल करके क्वांटिटेटिव क्वांटिटी बता रहे हो लास्ट है या फर्स्ट है या कैसा है, तो ordinal quantitative adjective. Proper adjective हमेशा ध्यान रखना प्रॉपर नाउन से होते हैं। प्रॉपर नाउन से देखो जैसे इटालियन, जर्मन, गांधीयन, ये क्या होते हैं? प्रॉपर एडजेक्टिव होते हैं। पजेसिव एडजेक्टिव ध्यान रखना, माई पजेशन दिखाता है, योर पजेशन दिखाता है, हिज हर पजेशन दिखाता है। अभी इनके एग्जाम्पल देखेंगे, no don't worry. Demonstrative adjective demonstrate करता है कि ये जो है ना, ये जो कार है ये पाँच लाख रुपए की कार है, बस पाँच लाख रुपए में आ जाती है ये। तो तुम उसको डेमोन्स्ट्रेट कर रहे हो कि this car, this, this car. फिर से देखो कार क्या है? नाउन। नाउन से पहले दिस, दिस क्या है? डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, तो एडजेक्टिव ही ना। तो क्या बोला था मैंने? नाउन से पहले एडजेक्टिव आते हैं जो कि नाउन के बारे में कुछ बताते हैं। ठीक है। Mohan helped a German soldier. Mohan subject, क्या किया उसने? हेल्प किया, मेन वर्ब, मेन काम है उसका।
जर्मन सोल्जर, सोल्जर, अब तुम एक चीज़ और, मोहन ने हेल्प किया जर्मन को या मोहन ने हेल्प किया सोल्जर को? खुद बताओ यार मुझे। मोहन ने, मोहन ने हेल्प किया जर्मन को या मोहन ने हेल्प किया सोल्जर को? मोहन ने हेल्प किया सोल्जर को, जो कि नाउन है, मतलब ऑब्जेक्ट है। अब सोल्जर के आगे क्या है? जर्मन, तो इसका मतलब जर्मन के सोल्जर को, सोल्जर के बारे में कुछ बताया जा रहा है, जर्मन है वो, तो जर्मन क्या है? प्रॉपर एडजेक्टिव। जर्मन बता रहा है कि ये जो सोल्जर है ना वो जर्मनी का है, ठीक है। आगे आता है, I have what, I have what these flowers for my wife. I, ठीक है, हैव what main verb, मैंने खरीद चुका हूँ, these flower, these flowers, मैंने ये फ्लावर्स खरीदे, फॉर my wife, for हो गया प्रेपोजिशन और वाइफ हो गया उसका प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट। अब तुम बोलोगे कि भैया ये जो प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट है, ये जो प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट है, इससे पहले ये माई लिख रहा है, तो ये माई क्या है? तो माई है तुम्हारा पजेसिव एडजेक्टिव, ये पजेशन दिखा रहा है। ये जो एडजेक्टिव है ना माई, देखो सबसे पहले तो ये नाउन, नाउन से पहले एडजेक्टिव आया। अब ये एडजेक्टिव कौन सा आया? पजेशन वाला, माई, योर, हिज, हर। तो माई वाइफ मेरी पत्नी, तो माई क्या है? पजेशन दिखा रहा है, और वाइफ क्या है? नाउन, तो नाउन से पहले एडजेक्टिव, तो पजेसिव एडजेक्टिव, ठीक है। Shilpa gave some books to her friend, Shilpa noun, gave main verb, main काम तो उसका देने का है ना, गेव, अरे भाई समझो यार, ठीक है। शिल्पा गेव सम, कुछ किताबें, अब मैं तुम्हें बता के आया हूँ, किताबों की क्वांटिटी हो गई, सम बुक्स नाउन हो गए, टू प्रेपोजिशन, टू फ्रेंड, मतलब फ्रेंड को दिया, तो ये तो नो हो गया नाउन, मतलब इसका ऑब्जेक्ट हो गया प्रेपोजिशन का, क्योंकि टू एक प्रेपोजिशन है। फ्रेंड से पहले देखो हर लिख रहा है, तो यहाँ पे ये पजेशन एडजेक्टिव, ये पजेशन दिखा रहा है फ्रेंड पे, तो ये हो गया पजेसिव एडजेक्टिव, ठीक है, हर फ्रेंड। अच्छा अब तुम बोलोगे कि भैया ये जो माई है या हर है, ये तो प्रोनाउन भी होते हैं ना, तो यहाँ पे ये पजेसिव एडजेक्टिव क्यों लिखे हैं, प्रोनाउन क्यों नहीं लिखे? यार देखो प्रोनाउन कभी भी ना नाउन के साथ नहीं आता, अगर ये प्रोनाउन होता तो इसके साथ ये नाउन नहीं आता। माई वाइफ की जगह ही तुम कोई और वर्ड यूज करोगे ना नाउन की जगह, लेकिन यहाँ पे तुम नाउन के बारे में कुछ बता रहे हो, मेरी वाइफ, यहाँ पे तुम बता रहे हो उसका दोस्त, हर फ्रेंड, उसकी दोस्त, देख रहे हो भाई उसकी भी दोस्त है यार, भाई किस क्या ही बोला कलयुग भाई, रील्स वील्स भी देखते होगे ना कभी कभी, बहुत कलयुग है भाई, ऐसे ऐसा कि भाई क्या बताऊँ मैं। कोमल <laughs> चलो छोड़ो, आगे आता है ना। Komal sold all those books in two hours. अच्छा यहाँ पे ना तुम तोड़ो एक बार, इसको खुद तोड़ो। देखो तुमको मेरे को इतना तो पता है कि भाई अब तो मैं थोड़ा थोड़ा तो आइडिया होने लग गया होगा, वैसे मज़ा आ रहा होगा यार भैया, थोड़ा थोड़ा तो अब तोड़ना आ गया, कैसे इसको समझते हैं। देखो कोमल हो गया नाउन, सब्जेक्ट हो गया, उसका मेन केम, उसका मेन काम क्या है, सोल्ड किया उसने, तो मेन वर्ब, ठीक है। ऑल दोज बुक्स कोमल ने सोल्ड की, ठीक है, क्या सोल्ड की, sold what, sold what, what books, तो बुक्स हो गया ऑब्जेक्ट, क्योंकि मैं तो मैं भी बता के आया हूँ, क्या बता के आया हूँ कि वर्ब से पूछो व्हाट और हुम, सोल्ड व्हाट बुक्स, अच्छा books, okay. All those books, अरे भैया बुक्स के लिए आया है ये, ऑल दोज बुक्स, अच्छा तो दोज बुक्स तो हो गया डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, वो वाली जो किताब है ना दोज बुक्स, वो वाली, और ऑल हो गया दोज के लिए कि वो जो किताब है ना ऑल दोज बुक्स, सारी की सारी वो किताब है। तो यहाँ पे देखो दो दो एडजेक्टिव आ गए एक साथ, एक क्वांटिटेटिव ऑब्जेक्टिव और एडजेक्टिव की कितनी क्वांटिटी है ऑल, एक आ गया डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, कौन सी वाली किताब है, वो वाली किताब है दोज, वो वाली। तो देखो यहाँ दो दो एडजेक्टिव आ गए एक ही नाउन के लिए। इन प्रेपोजिशन है, आवर्स इसका नाउन जो कि प्रेपोजिशन ऑब्जेक्ट है, प्रेपोजिशन के बाद हमेशा प्रेपोजिशन ऑब्जेक्ट आएगा। अब ये क्या है, न्यूमरल एडजेक्टिव। न्यूमरल एडजेक्टिव मैंने कैसे बताया था, कार्डिनल, दो आवर, तीन आवर, चार आवर, तो ये क्या है, कार्डिनल नंबर। अब ये कार्डिनल किसके बाद आएगा, किसके साथ आएगा, नाउन के साथ। नाउन क्या है इसका, आवर। आगे आते हैं <clears throat> भाई, अभी तो छह ही पेज हुए हैं यार, अभी तो सिक्स्थ पेज पे चल रहे हैं हम, पूरे बारह पेजेस हैं, एक घंटा और लगेगा शायद। बट ये है तुम बहुत अच्छी पकड़ हो जाएगी तुम्हारी बेसिक समझ के ही, ठीक है। आगे आते हैं, चलो। We need brave and loyal soldiers for our country. We need, ठीक है, हमें सोल्जर्स चाहिए। कैसे सोल्जर्स चाहिए, ब्रेव एंड लॉयल। तो ब्रेव किसके लिए, सोल्जर्स के लिए, लॉयल किसके लिए, सोल्जर्स के लिए। तो सोल्जर्स के बारे में कुछ बताया जा रहा है, उनको क्वालिफाई किया जा रहा है, कैसे ब्रेव, कैसे लॉयल। तो लॉयल्टी तो भाई आजकल मिलती नहीं कहीं, सिर्फ सोल्जर्स के पास है लॉयल्टी अपने देश के लिए। बाकी ये जो जनरेशन है ना अब वाली, इसमें तो क्या ही बताऊँ।
Sachin scored his second century, Sachin ने स्कोर की सेंचुरी, ठीक है। हिज सेकंड सेंचुरी, सेकंड मतलब इसके न्यूमेरल एडजेक्टिव, एडजेक्टिव है ना इसका, second century, third century, fourth century, noun से पहले आ रहा है second, third, fourth. His second century, his उसकी, इसका मतलब ये जो हिज है वो सेंचुरी के लिए आया है, उसकी सेंचुरी। हिज क्या है फिर इसका पजेसिव एडजेक्टिव। तो ध्यान रखना नाउन से पहले ही आता है एडजेक्टिव मोस्टली केसेस में, ठीक है। आगे आते हैं एडजेक्टिव और प्रोनाउन में एक बार अंतर देख लेते हैं। तुम बोले थे ना भैया माई और अवर, तो एडजेक्टिव और प्रोनाउन में क्या अंतर है। देखो, दिस इज माई कार और आई वांट दिस कार, तुम यहाँ पे दो चीज़ देख सकते हो। दिस इज माई कार, तुम किसी को बता रहे हो ये वाली जो गाड़ी है ना वो मेरी गाड़ी है, ये वाली जो गाड़ी है ना वो मेरी गाड़ी है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, तुम एक गाड़ी को बता रहे हो ये वाली गाड़ी मेरी गाड़ी है, तो दिस यहाँ पे हो गया प्रोनाउन, दिस यहाँ पे क्या हो गया प्रोनाउन, और प्रोनाउन के बाद आ गया तुम्हारी फिर ये मेन वर्ब, लिंकिंग वर्ब। और कार है माई, माई कार मेरी कार, तो पजेसिव एडजेक्टिव। अब तुम बोलो आई वांट दिस कार, मैं चाहता हूँ ये वाली कार, तो this car, this car demonstrative adjective, और दिस इज माई कार ये पजेसिव एडजेक्टिव। और एक और चीज़ का ध्यान रखना, मोस्टली क्या होता है कि जब भी तुम्हारा डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव होगा वो जस्ट नाउन के बाद आ जाएगा। यहाँ पे ये जो दिस है दैट है उसके तुरंत बाद नाउन आ जाएगा, तो यहाँ पे ये प्रोनाउन नहीं होगा, यहाँ पे ये डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव होगा। लेकिन यहाँ पे अगर दिस के बाद यहाँ पे मेन वर्ब या लिंकिंग वर्ब आ रही है, इज एम वॉज वर आ रहा है, तो इसका मतलब वो डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन होगा, ठीक है, वो प्रोनाउन होगा, ये डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव होगा। आगे आते हैं, यहाँ पे देखो दीज आर रोहन्स फ्रेंड, ये जो फ्रेंड्स है ना ये रोहन के फ्रेंड है, तो इसका मतलब ये रोहन के फ्रेंड है, तो रोहन पजेशन, रोहन का पजेशन है फ्रेंड्स पे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे देखो तुम एक बार, अगर मैं तुम्हें बोल दूँ Mohan has sent these gifts, ये काटो पूरा, ये मत देखो, मोहन ने ये वाले गिफ्ट खरीदे हैं तुम्हारे लिए, ये क्या है नाउन, नाउन से पहले क्या है एडजेक्टिव, तो ये जो दीज है ये डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, ठीक है। अगर मैं बोल दूँ these are my gifts, these are my gifts, ये मेरे गिफ्ट्स हैं, तो यहाँ पे ये जो दीज है ना, अब ये बन गया डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। अब ये प्रोनाउन है जो नाउन की जगह आया है, नाउन के बाद वर्ब आ गई, प्रोनाउन के बाद यहाँ वर्ब आ गई, माई हो गया तुम्हारा पजेसिव एडजेक्टिव जो कि नाउन से पहले आया, नाउन क्या है गिफ्ट्स। होप सो समझ आ गया होगा। आगे आते हैं, एडजेक्टिव वर्सेस सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, ये देख लेते हैं एक बार, ठीक है। मैं तुम्हें बोल के आया था rich boy rich girl, bad boy bad girl या कुछ भी, तो वहाँ पे रिच बैड क्या है, एडजेक्टिव। लेकिन अगर ये अलग से आ जाए ना, Aman is smart, Ajay is rich, तो ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है। मैंने तुम्हें क्या बताया था, कॉम्प्लीमेंट, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, जो सब्जेक्ट के ऊपर कॉम्प्लीमेंट होता है, सब्जेक्ट के बारे में कुछ बताता है। अमन जो है ना वो रिच है, अमन जो है वो स्मार्ट है। तो ये जो इज़ है बीच में, ये लिंकिंग वर्ब है, लिंक कर रही है। अभी इसका फंडा मैं बता दूंगा आगे चल के, linking verb, main verb, helping verb कैसे कैसे होते हैं। अभी तुम बस ये समझो सब्जेक्ट के बारे में कुछ बताया जा रहा है, कुछ काम तो नहीं हो रहा है ना। जैसे यहाँ कुछ काम हो रहा था, यहाँ पे सेंट करने का काम था, ऊपर देखो, ऊपर यहाँ पे स्कोर करने का काम था, यहाँ पे और देखो यहाँ सोल्ड करने का काम था, तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ काम था। यहाँ पे कुछ काम है नहीं, यहाँ पे सिर्फ ये बताया जा रहा है अजय जो है वो रिच है, अमन जो है वो स्मार्ट है। तो स्मार्ट और रिच क्या हो गया, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। लेकिन यहाँ पे ये एडजेक्टिव है और वहाँ मैं सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बताया गया था कि वहाँ पे वो नाउन थे। तो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट जो सब्जेक्ट के बारे में कुछ बताते हैं वो या तो नाउन हो सकते हैं या फिर वो एडजेक्टिव हो सकते हैं, या तो नाउन हो सकते हैं या एडजेक्टिव हो सकते हैं। नाउन का केस मैं तुम्हें बता के आ गया पहले, एडजेक्टिव के केस ये रहे, Ajay is rich, Ajay is smart. Ajay कैसा है, स्मार्ट है, अमन कैसा है, रिच है, इस तरीके से, ठीक है। आगे आते हैं, adverb generally comes after noun. देखो एडवर्ब ना ज़्यादातर क्या होता है, ये वर्ब, एडजेक्टिव और एडवर्ब के बाद ही आते हैं, ठीक है। जैसे ए हॉर्स रन्स, यहाँ पे देखो एक घोड़ा दौड़ रहा है, ठीक है, ए हॉर्स सब्जेक्ट है, नाउन है, रन, ठीक है भाई दौड़ रहा है, okay. A horse runs fast, एक जो घोड़ा है ना वो भाग रहा है फास्ट। तो तुमने ना यहाँ पे रन की क्वालिटी, क्या तुमने हॉर्स की कुछ बताई है? नहीं, कि हॉर्स फास्ट है, नहीं। तुमने ये बताया कि वो जो भाग रहा है ना, वो जो रन कर रहा है वो फास्ट कर रहा है। इसका मतलब तुम वर्ब की विशेषता बता रहे हो, वर्ब को क्वालिफाई कर रहे हो कि वो कैसा भाग रहा है। तो ये हो गया एडवर्ब। फास्ट क्या हो गया, एडवर्ब। यहाँ पे देखो ये स्पेसिफाई कर रहा है रनिंग को, ना कि हॉर्स को। हॉर्स तेज नहीं है, वो भाग तेज रहा है, runs fast. A horse runs very fast. अब यहाँ पे देखो वो रन फास्ट, ठीक है एडवर्ब, लेकिन यहाँ वेरी लग गया, बहुत तेज। एक हो गया तेज भाग रहा है और एक हो गया बहुत तेज भाग रहा है, तो फास्ट हो गया एडवर्ब, लेकिन उससे पहले वेरी क्या है, ये भी एडवर्ब है। ये क्या बता रहा है, देखो एक चीज़ बताओ, तुम बोलोगे कि भैया जब ये फास्ट है और फास्ट से पहले वेरी आ गया तो क्या ये एडजेक्टिव नहीं हो सकता? नहीं भाई देखो, एडजेक्टिव मोस्टली केसेस में नाउन से पहले आता है। क्या ये नाउन है फास्ट? नहीं, ये तो एडवर्ब है। तो एडवर्ब से पहले मोस्टली एडवर्ब वगैरह ही आते हैं, ठीक है। यहाँ पे वेरी फास्ट, ठीक है। आगे देखो, the president rewarded the extraordinary brave soldiers. President ने रिवार्ड किया, रिवार्ड वर्ब हो गई, मेन काम हो गया इसका। किसको रिवार्ड किया? सोल्जर्स को। देखो कहाँ जाके इसका ऑब्जेक्ट बैठा है, सोल्जर्स, देख रहे हो कहाँ जाके ऑब्जेक्ट है। ये जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और ब्रेव है ना, ये तो इस सोल्जर्स की क्वालिटीज हैं। कैसे? देखो यहाँ पे एक चीज़ बताओ मुझे, सोल्जर्स कैसे हैं भैया? ब्रेव हैं सोल्जर्स। तो इसका मतलब ये जो ब्रेव है ना सोल्जर्स, ये ब्रेव हो गया एडजेक्टिव। अच्छा, इसमें भी ये बता रहा है कि जो ब्रेव में क्या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सोल्जर्स थे? नहीं, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ब्रेव सोल्जर्स थे। ये ब्रेव के बारे में बता रहा है कि ब्रेव, ब्रेव में भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थे। तो एडवर्ब क्या करता है? एडजेक्टिव को क्वालिफाई करता है या किसी वर्ब को क्वालिफाई करता है, लेकिन एडवर्ब एक नाउन को क्वालिफाई नहीं करेगा। नाउन ये जो सोल्जर्स है इसको क्वालिफाई एक एडजेक्टिव करेगा, एक एडजेक्टिव को एडवर्ब करेगा, ठीक है। तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ब्रेव सोल्जर्स में ये जो ब्रेव है ये तो हो गया एडजेक्टिव जो सोल्जर्स के बारे में कुछ बता रहा है, और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो गया एडवर्ब जो ब्रेव के बारे में बता रहा है कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, ठीक है। आगे आते हैं, I saw an extremely tall man. देखो I saw an extremely tall man, man को देखा, टॉल क्या है? एडजेक्टिव, कैसा है, शॉर्ट है, टॉल है, कैसा है, और उसमें भी एक्सट्रीमली बहुत लंबा, तो एक्सट्रीमली क्या हो गया? ये क्वालिटेटिव एडजेक्टिव हो गया, ये एक्सट्रीमली एडवर्ब हो गया, जो कि टॉल के बारे में बता रहा है कि कितना लंबा, एक्सट्रीमली टॉल, ठीक है, एक्सट्रीमली, ठीक है। हाँ देखो एडवर्ब जो होता है ना वो ज़्यादा फोकस एडजेक्टिव पे देता है, ना कि नाउन पे। Extremely tall, extraordinary brave, तो यहाँ पे एक्सट्रीमली मैन तो है नहीं, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सोल्जर्स तो है नहीं, extraordinary brave, extremely tall. जैसे she perform the task careful या केयरफुली या केयर। अब तुम एक चीज़ बताओ, यहाँ वर्ब है, यहाँ वर्ब है। अब यहाँ पे तुम एक चीज़ तो पहले ही कर, कर चुके होगे कि शी परफॉर्म द टास्क के बाद भैया केयरफुली आएगा। तुमने सेंटेंसेस में भी सुन रखा होगा कि उसने कैसे काम किया केयरफुली। लेकिन आप वर्ब, आप रूल्स के अनुसार देखो, मैंने तुम्हें क्या बताया था, वर्ब के बाद क्या आता है, एडवर्ब। यहाँ पे केयरफुल क्या है, एडजेक्टिव। केयरफुली क्या होता है, एडवर्ब। तो यहाँ पे केयरफुली आएगा क्योंकि वर्ब के बाद एडवर्ब आता है, वर्ब से नाउन से पहले एडजेक्टिव आते हैं। एडजेक्टिव जो है ना केयरफुल, ये तो नाउन से पहले आएगा, लेकिन केयरफुली आएगा जो कि वर्ब के बाद आएगा। अच्छा ध्यान रखना, अगर एडजेक्टिव में ये जो एडजेक्टिव है ना केयरफुल, और इसमें अगर हम एल वाई लगा दें, यहाँ देखो एल वाई लग गया, केयरफुल में एल वाई लग गया, तो अब ये एडवर्ब बन गया। तो मोस्टली क्या होता है कि जब हम एडजेक्टिव में एल वाई लगा देते हैं तो वो एडवर्ब बन जाता है, ठीक है। तो जब एडजेक्टिव में एल वाई लगा देते हैं तो वो एडवर्ब बन जाता है। आगे देखो, he is an arrogant, arrogantly या एरोगेंस मैन। तुम एक चीज़ बताओ, यहाँ क्या है मैन, जो कि एक नाउन है, नाउन से पहले क्या चाहिए तुम्हें, एडजेक्टिव। क्या एरोगेंटली एडजेक्टिव है? नहीं, ये तो एडवर्ब है। एरोगेंस क्या होता है, ये नाउन है, नहीं आएगा, तो एरोगेंट आएगा। एरोगेंट क्या है, एडजेक्टिव। तो ये सारी चीज़ हो गई। बाकी इसमें ब्रेवली आएगा, इसमें ऑनेस्टली आएगा, ये सब तुम कर चुके हो, कर लोगे, ठीक है। अब आते हैं इनके टाइप देख लेते हैं, ठीक है। हाँ ये देखो मैंने तुम्हें यहाँ लिख भी रखा है, एडजेक्टिव नाउन से पहले आता है, एडजेक्टिव प्लस नाउन सीक्वेंस रहता है, और नाउन के बाद एडवर्ब आता है। तो मोस्टली क्या होता है, ऐसा भी हो सकता है कि एडजेक्टिव से पहले भी एडवर्ब आ जाए, ज़रूरी नहीं कि नाउन के बाद ही एडवर्ब आएगा, हो सकता है एडजेक्टिव से पहले एडवर्ब आ जाए। जैसे हमने एक सेंटेंस इधर देखा था, देख लो सबसे ऊपर वाला, देखो ये एडजेक्टिव था, एडजेक्टिव से पहले एडवर्ब आ गया। और यहाँ देखो, यहाँ पर और, और देखो यहाँ, यहाँ नाउन हो गया, नाउन से पहले एडजेक्टिव, एडजेक्टिव से पहले एडवर्ब। कभी-कभी हमने क्या देखा है, इस नाउन के बाद एडवर्ब, और यहाँ देखो एडजेक्टिव से पहले एडवर्ब। तो इनकी पोजीशन कहीं भी हो सकती है, बट मोस्टली केसेस में क्या होता है, मोस्टली केसेस में नाउन से पहले एडजेक्टिव रहता है, एडजेक्टिव से पहले एडवर्ब रहता है, और या तो नाउन के बाद एडवर्ब रहेगा, ठीक है। आगे आते हैं, तुमने सुना होगा adverb of time, time, adverb of time, yesterday, late, early, recently कब हुआ, प्लेस कहाँ पे, here, there, up, down, somewhere, manner, bravely, nicely, अभी देखा था ना, ही फॉट ब्रेवली, कैसे लड़ा, तो वो manner, adverb of manner. Frequency, he, he wake up in morning daily, ठीक है, तो ये जो डेली है या he always come late, late, तो ये जो ऑलवेज है, ये सारे क्या है, ये फ्रीक्वेंसी बता रहे हैं कि वो कैसे आता है। डिग्री कितना, उसकी डिग्री कितनी है। देखो जैसे यहाँ पे कुछ सेंटेंस देख लेते हैं।
देखो जैसे ये है, they arranged all the letters very carefully. तो यहाँ पे एक चीज़ देखो, ये जो लेटर है ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट मतलब नाउन, नाउन के बाद आता है एडवर्ब, तो केयरफुली यहाँ पे ठीक है, लेकिन केयरफुली से पहले यहाँ वेरी लगा रखा है, तो वेरी क्या है, वेरी एडवर्ब ऑफ डिग्री है, डिग्री बता रहा है कितनी, ठीक है। आगे आते हैं, यहाँ पे देखो कुछ चीज़ें, Rohan helped me in my project, Rohan ने हेल्प करी मेरी इन माई प्रोजेक्ट। इन क्या है, प्रेपोजिशन, इन के बाद ये क्या है, प्रोजेक्ट, इसका प्रेपोजिशन ऑब्जेक्ट। माई क्या हो गया, पजेसिव एडजेक्टिव, क्योंकि नाउन से पहले एडजेक्टिव आएगा, नाउन से पहले एडजेक्टिव आएगा। अब इस नाउन को पजेशन दिखाने के लिए माई, योर, हिज, इन सबको दिखाने के लिए इसमें पजेशन दिखाना पड़ेगा, तो ये हो गया पजेसिव एडजेक्टिव। इससे पहले प्रेपोजिशन लग रखा है। रोहन ने हेल्प करी मेरी, तो रोहन हेल्प्ड हुम, हेल्प हो गया यहाँ मेन वर्ब। हेल्प से पूछो व्हाट और हुम, बता के आया हूँ व्हाट एंड हुम। तो रोहन हेल्प्ड हुम, किसको हेल्प किया रोहन ने, मुझे, मी। तो मी क्या है, ऑब्जेक्ट, जो कि क्या है, प्रोनाउन, ठीक है। आगे आते हैं, कंजंक्शन क्या होते हैं। कंजंक्शन वो होते हैं जो दो वर्ड्स को जोड़ते हैं, या फ्रेजेस को जोड़ते हैं, या क्लॉजेस को जोड़ते हैं। आगे आने वाली वीडियोस में मैं बता दूंगा फ्रेजेस क्या होते हैं, क्लॉजेस क्या होते हैं, ठीक है। उनके सेंटेंसेस लेके उन, उनके कुछ और रूल्स देख के वो सब कवर कर लेंगे। अभी फ़िलहाल के लिए जितना है कंटेंट अभी उसी को रखते हैं, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है और अभी हमको दो तीन पेजेस और करने हैं अभी। तो देखो यहाँ पे राम और Shyam are watching a movie, तो कंजक्शन का तो मैं तुम्हें बता ही चुका हूँ, एंड से जुड़ते हैं, जैसे फॉर हो गया, एंड हो गया, तुमने सुना होगा फॉर, एंड, नॉट, ठीक है, या फिर और क्या हो गया, सो हो गया, सो भी कंजंक्शन है। तो ये जो भी कंजंक्शन होते हैं ये दो वर्ड्स को जोड़ते हैं या फ्रेजेस को जोड़ते हैं, ये जोड़ते हैं, ठीक है। आगे आते हैं, एक्चुअली देखो मैं तुम्हें बता ही देता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा वर्ड्स देखो यहाँ पे ये क्या है, राम और श्याम क्या है, मुझे एक चीज़ बताओ, क्या ये वर्ड्स नहीं है? बिल्कुल भैया वर्ड्स हैं ये। अच्छा तो भैया फ्रेज क्या होता है फिर? देखो फ्रेज होता है जब उस फ्रेज के पास ना सिर्फ अपना सब्जेक्ट होता है, ठीक है, ध्यान रखना, जब उसका इलॉजिकल सेंस आए फ्रेज, और क्लॉज आता है जब उसके पास सब्जेक्ट हो और वर्ब हो। देखो आगे ना कुछ स्लाइड्स में दे रखी होंगी, नहीं दे रखी, यार चलो छोड़ो यार, वीडियो बहुत लंबी हो रही है, अभी दो स्लाइड्स और करनी है, इतना ही समझ लो तुम, इतना आज के लिए बहुत होगा। वर्ब में देखो एक होती है ऑक्सिलरी वर्ब, और इस ऑक्सिलरी वर्ब में दो तरीके की दो तरीके की वर्ब होती हैं, एक प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब होता है, एक मॉडल्स होते हैं। यार ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स नहीं हो जाएगा क्या तुम लोगों के लिए समझना, अगर मैं इस चीज़ को कराऊँ तो? देखो ये can, could, may, might, shall, should, will, would, must, ये तो मॉडल्स होते हैं, ये तो पता ही होगा तुम्हें। ये काट दो अभी, ये छोड़ो, ये याद नहीं करना अभी सभी मॉडल्स, इतना ही समझ लो बस। Modals can, could, may, might, shall, should, will, would, must होते हैं ना, ये सारे मॉडल्स होते हैं। अच्छा ये, ये जो ऑक्सिलरी वर्ब होती है, देखो देखो अब मैं तुम्हें समझा ही देता हूँ अच्छे से, ठीक है। देखो ऑक्सिलरी वर्ब जो होती है ना वो हेल्पिंग वर्ब होती है, ध्यान रखना। ये जो ऑक्सिलरी वर्ब होती हैं ये हेल्पिंग वर्ब होती हैं, और ये जो प्राइमरी ऑक्सिलरी और मॉडल्स हैं इनमें दो तरीके की चीज़ें होती हैं। मैं तुम्हें उधर बता के आया था, he is a teacher, he is a teacher, यहाँ पे मैंने तुम्हें क्या बताया था, ही क्या है सब्जेक्ट, टीचर क्या है सब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट, ही वही तो टीचर है। तो ये जो इज है ना, ये जो इज है इधर, इस इज को हम बोलेंगे लिंकिंग वर्ब। ध्यान रखना लिंकिंग वर्ब हमेशा कब आती है, जब सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हो, जब एक्शन ना हो रहा हो, तब आती है लिंकिंग वर्ब, ठीक है। आगे आते हैं, यहाँ पे एक, एक रूल ध्यान रखना, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल है। डू, डज, डिड और मॉडल, ये कुछ भी हो, चाहे डू हो, चाहे डज हो, चाहे डिड हो, चाहे मॉडल हो। मॉडल में क्या क्या हो, will, would, must, shall, should, may, might, कुछ भी हो हेल्पिंग वर्ब में, उसके बाद हमेशा बेस फॉर्म आएगी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, वो भी प्लूरल फॉर्म, मेन वर्ब, ठीक है। चलो इसका एक एग्जाम्पल ले लूँ, उससे शायद बेटर समझ में आएगा। He should, he should worked, W O R K E D, worked hard. अब तुम यहाँ पे एक चीज़ बताओ मुझे, he should worked hard, should क्या है मॉडल, और मैं तुम्हें एक चीज़ बता के आया हूँ अभी कि मेरे भाई या मॉडल हो, चाहे डिड हो, चाहे डज हो, चाहे डू हो, इनके बाद जो हमेशा वर्ब आएगी वो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, वो भी प्लूरल फॉर्म। तो वर्कड क्या है? वर्कड तो वर्ब की थर्ड फॉर्म है ना, तो ये तो आएगी नहीं वर्ब की थर्ड फॉर्म। फिर तुम बोलोगे भैया वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी और प्लूरल फॉर्म, तो he should work hard, he should work hard, work hard. तो ध्यान रखना ये जो वर्क है ये प्लूरल फॉर्म है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तो इस ये आएगी। तो शुड, ये जो मॉडल्स हुए या डूडर्स हुए, इनके बाद हमेशा बेस फॉर्म आती है। चलो लास्ट स्लाइड है ये, ये भी कवर कर लेते हैं। ये इसमें है तुम्हारा ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव वर्ब, ठीक है। देखो ट्रांजिटिव वर्ब क्या होती है, जब एक्शन किसी ऑब्जेक्ट पे ट्रांसफ़र होता है, तो जब किसी ऑब्जेक्ट पे ट्रांसफ़र होगा इसका मतलब तुम्हें ऑब्जेक्ट की ज़रूरत होगी। इंट्रांजिटिव एक्शन ट्रांसफ़र ही नहीं होता ऑब्जेक्ट पे, ऑब्जेक्ट की ज़रूरत ही नहीं है भाई। ट्रांजिटिव में ज़रूरत है ऑब्जेक्ट की। ऑब्जेक्ट क्या था, जब वर्ब से पूछा जाता है व्हाट और हुम, ठीक है। <clears throat> देखो जैसे रोहन बॉट, बॉट व्हाट, क्या खरीदा भाई, बैग खरीदा। इसका मतलब ये जो बॉट है ना, ये जो बॉट है ये ट्रांजिटिव वर्ब हो गई, इसको ऑब्जेक्ट की ज़रूरत है। बॉट से पूछा जाएगा भाई खरीदा तो क्या खरीदा तुमने, भैया न्यू बैग खरीदा। इसका मतलब ये जो बॉट है ये ट्रांजिटिव वर्ब हो गई। मोहन किक्ड, भाई किक किया लेकिन व्हाट, किसको या फिर क्या, क्या किक किया, बॉल को किक किया। इसका मतलब ये जो बॉल है बॉल को किक किया, इसका मतलब ये किक जो है वो ट्रांजिटिव वर्ब है। अच्छा, राहुल स्लीप्स वेरी लेट, अब तुम इसको ये लिख सकते हो ना, राहुल स्लीप्स, राहुल सो गया, तो इतने तक एनफ है। राहुल स्लीप्स, स्लीप्स जो है वो इंट्रांजिटिव वर्ब है, इसको ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे तुम ये नहीं पूछोगे स्लीप से वॉट और हुम, क्या तुम ये पूछोगे राहुल स्लीप वॉट, राहुल क्या सोया, राहुल हुम किसको सोया, नहीं ना, राहुल स्लीप सो गया तो सो गया, ठीक है भाई, सो गया तो उसे सो जान दो ना यार, क्यों डिस्टर्ब कर रहे हो। स्लीप्स तो स्लीप्स इंट्रांजिटिव, ठीक है। अब इधर देखो जैसे मोहन वॉक्स, मोहन चलता है, ठीक है भाई चलता है, अब उसको बताने की ज़रूरत थोड़ी है। मोहन वॉक्स वॉट, क्या चलता है, अरे नहीं भाई। तो ये जो वर्ब है ना वॉक्स, ये इंट्रांजिटिव है, इसको ज़रूरत नहीं है ऑब्जेक्ट की।
अब यहाँ पे ना ऐसा करते हैं, एक सेंटेंस कर लेते हैं बीच वाला और ये सारी चीज़ रिवाइज कर लेते हैं जो अभी अभी किया था, ठीक है। देखो, he handled the difficult situation very bravely. He, okay, subject, handled main verb, main काम तो हैंडल करना है। अब हैंडल मेन वर्ब, अब इससे पूछो व्हाट, क्या हैंडल क्या किया उसने, सिचुएशन, सिचुएशन हैंडल की, ठीक है। सिचुएशन कैसी थी, डिफिकल्ट थी, इसका मतलब एडजेक्टिव। अब ये बता रहा है डेट डिफिकल्ट सिचुएशन, डेट मतलब वो वाली डिफिकल्ट सिचुएशन, ठीक है। तो उसने हैंडल की वो वाली डिफिकल्ट सिचुएशन। अब इसने देखो एडिशनल क्या बोला, वेरी ब्रेवली, इसने ये एडिशनल जोड़ दिया, ब्रेवली, ब्रेवली क्या है, एडवर्ब। और इस ब्रेवली को भी और मॉडिफाई कौन कर रहा है, वेरी, क्योंकि एडवर्ब को कौन मॉडिफाई करता है, एडवर्ब को कौन क्वालिफाई करता है, खुद एडवर्ब। तो वेरीफाई, वेरी क्या हो गया, ये भी एडवर्ब हो गया, तो ये दोनों एडवर्ब हो गए। तो होप सो आपको इस सवा घंटे की वीडियो में, डेढ़ घंटे की वीडियो में मैं आपको बेसिक्स बता पाया हूँगा। आपको noun, pronoun, verb, transitive, intransitive, adjective कहाँ कहाँ यूज़ होता है, किसके आगे यूज़ होता है, एडवर्ब क्या है, एडवर्ब कहाँ पे यूज़ हुआ, कंजंक्शन, प्रपोजिशन, इंटरजेक्शन बहुत अच्छे से समझ आ गए होंगे। एडवर्ब, एडजेक्टिव कहाँ पे यूज़ होते हैं, और मैंने तुमको Parts Of Speech का तोड़ना भी बता दिया। तो अब तुम सेंटेंस को एक बार में देख के समझ पाओगे कि यार ये एडवर्ब है और ये एडजेक्टिव है, नाउन से पहले ये लगा है, ये नाउन को क्वालिफाई कर रहा है, और ऐसे ऐसे करके तुम समझ पाओगे, ठीक है। तो देखो जिसने एंड तक वीडियो देखी, बेस्ट ऑफ लक भाई, बहुत अच्छे अच्छे से समझ में आया होगा। बिलीव मी, मैं तुमको जितने अपनी मेरी तरफ से मेहनत हो सकता है मैं सब तुम्हारे लिए करूँगा, डोंट वरी, ठीक है। मैं ये नहीं हूँ कि भाई देख मैं पढ़ने को तो अपना अकेला पढ़ सकता था, लाइक मेरे पास ये नोट्स बने हुए मैं रिवाइज़ कर लेता पूरा जितना मेरे को करना था, बट फिर मैंने सोचा ना यार क्यों ना क्यों तुम लोगों को भी यही चीज़ मैं समझा दूँ जो चीज़ मैं पढ़ रहा हूँ, तो क्यों ना तुम्हारा भी यार। और देखो ये जो चीज़ मैं तुम्हें बता रहा हूँ ना, ये सारी पेड है, पेड, ये मैंने पेड बेचेस से बनाई है। दो हज़ार रुपये का बैच लिया था इंग्लिश का, उससे बनाई हुई है ये, ठीक है। तो ये तो रुपए की चीज़ मैं तुम्हें फ्री में प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो बाकी देखो भाई नोट्स बनाना अच्छे से, एक बार अच्छे से वीडियो देखने के बाद इसके नोट्स ज़रूर बना लेना, वीडियो दोबारा चलाना, फिर ये सारी चीज़ उतार लेना जो सारी चीज़ें हैं, ठीक है।
तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाकी शेयर कर देना भाई, जिसको देखना होगा वो देख लेगा, ठीक है। जिसको भाई सच्ची में यार देखो nda cds जाना है तो यार मेहनत तो करनी पड़ेगी। मेरे को पता है भाई ये जितनी है ना पब्लिक, जो हज़ार बंदे हैं, मेरे को बहुत रियलाइज़ होता है इसमें से ना हज़ार में से मैं सही बताऊँ तो पचास बंदे भी नहीं हैं जो सिंसियर हैं, पचास भी नहीं है जो सिंसियर हैं। अरे यार खो जाओ पूरा, सुबह को जाओ लाइब्रेरी, शाम को आओ, होश ही नहीं है कौन कहाँ क्या, सिर्फ पढ़ाई के अलावा, ठीक है। तो चलो इनके नोट्स भी बना लेना, ऐसे ही और वीडियोस आते रहेंगे, कुछ ना कुछ तो तुम्हें सीखने को मिल ही रहा है, है ना, बहुत कुछ सीखने को मिला होगा यहाँ से। तो बाकी चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, है ना। लव यू ऑल, शेयर कर देना, है ना। God bless you, see you, good bye.